नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से January मंथ 2023 का करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। ये साल का पहला monthly करंट अफेयर का वीडियो है और सबसे ज़रूरी भी होता है ऑब्वियसली, क्योंकि जितने भी एग्जाम होंगे साल भर, चाहे मार्च में हो, फेब में आप दें, जुलाई में दें, जून में दें, नवंबर या दिसंबर में दें, आप कभी भी एग्जाम में अपीयर होंगे, January का कुछ करंट अफेयर जरूर आपके एग्जाम में पूछा जाता है। यदि आप study for civil services के किसी भी पेड ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, जो समय समय पर हमारे चैनल पर अनाउंस किए जाते हैं, आप इनके भी नंबर पर उनके बारे में टेक्स्ट मैसेज करके व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और क्वेरी के लिए कॉल भी कर सकते हैं। सबसे पहले एग्रीमेंट सेक्शन पर, एग्रीमेंट यहाँ पर इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन और जेएसडब्ल्यू के बीच हुआ है। जेएसडब्ल्यू ने यहाँ पर पार्टनरशिप की है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के साथ, जो ओडिशा में हॉकी मेंस वर्ल्ड कप जो अभी समाप्त हुआ है फाइनली, इसका ये बन गया था ग्लोबल पार्टनर। ठीक है, ग्लोबल पार्टनर बन गया था, ग्लोबल वर्ल्ड कप पार्टनर। लेकिन अगर आपसे पूछे कि ऑफिशियल पार्टनर कौन है, ऑफिशियल पार्टनर इस हॉकी वर्ल्ड कप 2022-23 में, तो ऑफिशियल पार्टनर टाटा स्टील है, ध्यान रखिएगा, टाटा स्टील है। तो ऑफिशियल वर्ल्ड कप पार्टनर जो टाटा स्टील है, लेकिन ग्लोबल वर्ल्ड कप पार्टनर अब ये जेएसडब्ल्यू ग्रुप बन गया था। तो ये दो अलग-अलग बातें ध्यान रखिएगा इसके बारे में। इंडिया हाइड्रोजन अलायंस में छः और सदस्य जुड़ गए हैं। इंडिया, इंडिया हाइड्रोजन अलायंस या इंडिया एच टू अलायंस की शुरुआत रिलायंस इंडस्ट्रीज़ और चार्ट इंडस्ट्रीज़ ने की थी 2021 में, और अब इसमें 15 मेंबर्स ऐड हो चुके हैं। तो इसमें यही आपको जानना जरूरी है, इंडिया एच टू अलायंस को किसने शुरू किया था? रिलायंस इंडस्ट्रीज़ और चार्ट इंडस्ट्रीज़ ने, ठीक है, 2021। अभी प्रवासी भारतीय सम्मेलन कंडक्ट हुआ है सत्रहवां 2023 में, तो यहाँ पर पनामा के साथ भारत ने एमओयू यहाँ पर साइन किया है। कोऑपरेशन यहाँ पर करेगा भारत ट्रेनिंग ऑफ डिप्लोमेट्स के लिए। पनामा के राजनयिकों यानी डिप्लोमेट्स को ट्रेन करने के लिए भारत यहाँ पे पनामा का सहयोग करेगा। हाई कमीशन ऑफ श्रीलंका ने यहाँ पर एमओयू यहाँ पे साइन किया भारत के साथ। वहाँ पर एक विश्वविद्यालय है जिसका नाम है सबरा गामुआ यूनिवर्सिटी। सबरा गामुआ यूनिवर्सिटी एक हिंदी चेयर स्टैब्लिश करना चाहता है अपने वहाँ पर, और इसके लिए भारत सहयोग करेगा। अब साउथ अफ्रीका से भी कुछ चीते यहाँ पर लाए जाएंगे, जैसे नामीबिया से कुनो नेशनल पार्क में कुछ चीते लाए गए थे, वैसे ही यहाँ पर एक बार फिर से 12 चीते करीब लाए जाएंगे हर साल साउथ अफ्रीका से। ठीक है, 8 चीते नामीबिया से लाए गए थे अगस्त 2022 में, अब और कुछ चीते यहाँ पे मंगवाए जाएंगे।
साउथ अफ्रीका से भी, ठीक है। अपॉइंटमेंट सेक्शन में सबसे पहले हम देख लेते हैं, नेपाल का यहाँ पर अपॉइंटमेंट हुआ है United Nations peace building commission के एक सदस्य के रूप में। तो छप्पनवीं पूर्ण बैठक में नेपाल को दो वर्ष के लिए चुना गया है संयुक्त राष्ट्र महासभा के लिए। और साथ ही साथ बांग्लादेश, इथोपिया, भारत, रवांडा को भी संयुक्त राष्ट्र मिशनों के लिए ट्रूप और पुलिस योगदानकर्ताओं की श्रेणी में चुना गया है, ठीक है। इसके बाद क्लेयर लोम्बार्डली ये बन गए हैं chief economist chief economist organisation of economic cooperation and development OECD में, organisation for economic cooperation and development में ये चीफ इकोनॉमिस्ट बन गए हैं क्लेयर लोम्बार्डली। लूला डी सिल्वा ये प्रेसिडेंट बन गए हैं ब्राज़ील के, और जैर बोल्सनारो अब प्रेसिडेंट नहीं है ब्राज़ील के, अब हैं लूला लूला डी सिल्वा। इंडिया जो है यूनिड्रॉइट का अगला अध्यक्ष बन गया है, यूनिड्रॉइट जनरल असेंबली का अगला अध्यक्ष भारत को चुना गया है। और इटली में भारत की राजदूत डॉक्टर नीना मल्होत्रा भारत की ओर से इस संगठन की अध्यक्षता करने वाली है। भारतीय मूल की जनानी रामचंद्रन ये मेंबर बनी है Oakland city council of the state of California. California में ओकलैंड सिटी काउंसिल की मेंबर बनी है जनानी रामचंद्रन। फिर उसके बाद retired justice A K Sikri. ISSF निशानेबाजी विश्व कप में जो फंड्स किस तरीके से यूज़ हुए हैं वर्ल्ड कप होस्टिंग के दौरान, उसके एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर इनको नियुक्त किया गया है, यानी कि वर्ल्ड कप में किस तरीके से फंड का इस्तेमाल किया जा रहा है इसको देखेंगे रिटायर्ड जस्टिस ए के सीकरी। आपको अगर कुछ याद आ रहा हो तो मार्च 2022 में जो चारधाम पैनल बना था उसकी भी अध्यक्षता इन्होंने की थी ए के सीकरी ने। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ये एक्टिंग एग्जीक्यूटिव बन गए हैं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के जो है एक्टिंग एग्जीक्यूटिव बने हैं। विजिलेंस कमीशन में दो विजिलेंस कमिश्नर हो सकते हैं, एक तो ये बनाए गए प्रवीण श्रीवास्तव और दूसरे हैं आईबी के पूर्व चीफ अरविंद कुमार, दूसरे विजिलेंस कमिश्नर। बेंजामिन नेतन्याहू ये इसराइल के प्राइम प्रधानमंत्री एक बार फिर से बने हैं। यार लैपिड बने थे कुछ जो है महीनों के लिए, लेकिन फिर से बेंजामिन नेतन्याहू जो कि लिकुड पार्टी के हैं, एक बार फिर से इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। इसराइल में और नेपाल में बड़े जल्दी जल्दी प्राइम मिनिस्टर बदल रहे हैं, आपको ट्रैक रखना पड़ेगा। बेंजामिन नेतन्याहू लेटेस्ट है। नेपाल के प्रधानमंत्री इस समय कौन है? पुष्प कमल दहल प्रचंड। जैन मेहता काफ़ी चर्चा में आए थे, अमूल के इंटरिम एमडी बने थे, ठीक है। एमडी जो आर एस सोढ़ी थे उन्होंने डिज़ाइन कर दिया था, ये थोड़ा सा चर्चा में आया था तो यहाँ पर हमने लिया है। कुलदीप पठानिया नवनिर्वाचित हिमाचल प्रदेश विधानसभा के स्पीकर यानी अध्यक्ष बन गए हैं। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? सुखविंदर सिंह सुक्खू और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर वहाँ पर बने हैं मुकेश अग्निहोत्री। अरुणा मिलर ये first lieutenant American first Indian American lieutenant governor बनी है मैरीलैंड की। Chairperson global climate talks at C O P twenty eight. C O P twenty eight जो होगा उसमें जो वैश्विक वार्ता होगी उसके अध्यक्ष बने हैं Sultan Ahmed Al Jaber. C O P twenty eight अभी बहुत दूर है, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे प्रस्तावित है। ये यूएई में प्रस्तावित है।
ठीक है C O P twenty eight नवंबर दिसंबर 2023 में यूएई में होगी। मैथिली ठाकुर निर्वाचन आयोग द्वारा बिहार राज्य की आइकन बनाई गई हैं, election icon. Manpreet Monika Singh America की पहली फीमेल सिख जज बन गई हैं। अमेरिका की पहली फीमेल सिख जज मनप्रीत मोनिका सिंह। विकास पुरोहित मेटा के ग्लोबल बिजनेस ग्रुप के डायरेक्टर बने हैं इंडिया में। मेटा के भारत में ग्लोबल बिजनेस ग्रुप के निदेशक विकास पुरोहित। बोर्जानो क्रिस्टो और ये बॉस्निया की पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है। बॉस्निया की पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर। बॉस्निया के बारे में आपको बताना चाहिए, ये कंट्री है यूरोप में, सरजीवो इसकी कैपिटल है और जो हिस्से जो साझा करते हैं कंट्रीज़ वो कौन से हैं? एक मॉन्टनीग्रो है और फिर एक सर्बिया है और फिर एक क्रोएशिया है। और इसके नज़दीकी जो सी है वो है एड्रियाटिक सी, एड्रियाटिक सी। फिर ए सी चरानिया, इनको अपॉइंट किया गया है नए चीफ टेक्नोलॉजिस्ट के तौर पर नासा में। Avani Chaturvedi India first women pilot बन गई हैं जो सुखोई फाइटर एयरक्राफ्ट उड़ाएंगी। सुखोई लड़ाकू विमान उड़ाने वाली भारत की पहली महिला पायलट बन गई हैं। अवनी चतुर्वेदी 2018 में उन पहले तीन फाइटर पायलट्स में से एक थे जिन्होंने इंडियन एयरफोर्सेस को ज्वाइन किया था, तो तब भी ये सवाल पूछा गया था। नॉर्मा लूसिया पिना ये फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट बन गई हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ मेक्सिको की, first female president supreme court of Mexico. Surabhi Jakhmola first women officer to be posted in B R O यानी border road organisation. Captain Jakhmola को अभी प्रोजेक्ट दंताक जो कि बन रहा है बी आर ओ में, बी आर ओ के द्वारा भूटान में वहाँ पे इनको पोस्ट किया गया है। पंकज कुमार सिंह ये डेप्यूटी एन एस ए बन गए हैं। हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अभी भी श्री अजीत डोभाल हैं। उषा रेड्डी ये सीनेटर बन गई हैं यूएस स्टेट ऑफ कंसास में, यूएस के कंसास राज्य में ये सीनेटर बनी है Usha Reddy. Captain Shiva Chauhan fire and fury sappers से हैं, ये विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई हैं captain Shiva Chauhan, Shiva Chauhan. Lakshmi Singh first women commissioner बन गई हैं उत्तर प्रदेश की। राजीव बडयाल ये मेंबर बने हैं US space, US national space advisory group के। रोज क्रिश्चियन ओसोका रेपोंडा ये वाइस प्रेसिडेंट बन गई हैं गैबोन की। सोनिया गुर्जरा ये फर्स्ट मिनिस्टर बन गई हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ इंडिजिनस पीपल सभी ब्राज़ील में बनाई गई पहली बार, वहाँ की मिनिस्टर बनी है सोनिया गुर्जरा। टाइम पत्रिका की सौ दुनिया के सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में भी इनका नाम शामिल किया गया था। जेसिंडा अर्डन, इन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफ न्यूजीलैंड के तौर पर रिजाइन कर दिया है और न्यूजीलैंड के प्रेसिडेंट शिक्षा मंत्री क्रिस हॉपकिंस अब न्यूजीलैंड के अगले प्रधानमंत्री बने हैं। राजाचारी ये यूएस एयरफोर्स ब्रिगेडियर बन गए हैं, इनको मून मिशन के लिए नॉमिनेट किया गया है। 2020 में भी न, जो है नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इनको कमांडर के तौर पर नियुक्त किया था स्पेस, स्पेस एक्स के क्रू थ्री मिशन में, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में। तो ये राजाचारी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इनका नाम। अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे आ जाते हैं। बेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का अवार्ड मिला है गोवा में जो मोपा एयरपोर्ट था जिसका नाम बदल करके मनोहर पर्रिकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट रखा गया था, उसे मिला है।
आगे हम लोग पढ़ते हैं, आगे है Wharton Q S reimagine education awards. इसमें Indian Institute of Technology Madras को बेस्ट ऑनलाइन प्रोग्राम कैटेगरी में सिल्वर मेडल मिला है और एन पी टी ई एल जो है लाइफ लॉन्ग लर्निंग कैटेगरी में गोल्ड मेडल मिला है। इसे ये जॉइंट इनिशिएटिव है आई आई टीज़ का और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेस का, ठीक है। तो ये कुछ क्यू एस रीइमेजिन अवार्ड्स हैं जो भारत के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को मिला है। Critics choice award, critics choice organisation जो है इसके द्वारा बेस्ट फॉरेन फिल्म का अवार्ड मिला है आर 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 को, जो है बाहुबली के डायरेक्टर जो हमारे हैं एस एस राजामौली, उन्हें उनकी फिल्म को ये अवार्ड मिला है। बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड गोल्डन ग्लोब में भी आर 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 को मिला था और इसमें मिला है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड में नाटू नाटू को। सेवेंथ डिजिटल इंडिया अवार्ड्स तो 2022 है। इसमें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए डिजिटल पहल की श्रेणी में प्लैटिनम अवार्ड मिला है माइन मित्र पोर्टल को, जो कि उत्तर प्रदेश का पोर्टल है। अब यहाँ पर देश भर के तमाम पोर्टल्स के बारे में दिया है, तो सबको नहीं आपको पढ़ना है। अगर आप यूपी का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए। Digital initiative for ease of doing business की कैटेगरी में ministry of electronics and IT के द्वारा सेवन्थ डिजिटल अवार्ड्स में प्लैटिनम पुरस्कार मिला है माइन मित्र पोर्टल को। माइन मित्र माइन मित्र पोर्टल से बेसिकली अवैध खनन को उत्तर प्रदेश में रोका जाता है। नाइन्थ अटल सम्मान ये प्रभु चंद्र मिश्रा को मिला है विज्ञान और अनुसंधान के क्षेत्र में। मिस यूनिवर्स 2022 अब अपडेट हो गई हैं। विजेता है आर बॉनी गैब्रियल अमेरिका के, अमेरिका से, और प्रथम उप विजेता अमेंडा डुडामिल वेनेजुएला से। जनरली रनर अप नहीं पूछा जाता है, आप खाली इस पर फोकस करिए कि मिस यूनिवर्स 2022 कौन है, आर बॉनी गैब्रियल। और 2021 वर्ष में तो भारत से थी हरनाज संधू, अब ये नहीं है। फिल्म फेयर के द्वारा जैसे फिल्म के अवार्ड्स होते हैं वैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट के भी कुछ अवार्ड्स होते हैं। ओटीटी प्लेटफॉर्म यानी ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म जैसे कि Netflix, Amazon Prime, Sony Liv, M X Player, ये सब होई चोई वगैरह आते हैं। तो इन पर आने वाली जो वेब सीरीज़ वगैरह या फिर जो ओरिजिनल मूवीज़ होती हैं उनको अवार्ड दिया गया है। जैसे बेस्ट सीरीज़ का अवार्ड मिला है रॉकेट बॉयज़ को, काफ़ी इंस्पिरेशनल ये सीरीज़ है, सोनी लिव पर आई थी, ठीक है। विक्रम साराभाई और होमी जहांगीर भाभा की जीवनी इसको कहा जा रहा है। फिर देन इसके बाद अभय पन्नू रॉकेट बॉयज़ नामक फिल्म के जो डायरेक्टर हैं इन्हें सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता एक सीरीज़ में जमील खान जो कि गुल्लक सीजन थ्री में फादर बने थे बच्चों के, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता सीरीज़ ड्रामा में पवन मल्होत्रा टब्बर सीरीज़ के लिए जो कि काफ़ी सोनी लिव में इंटेंस सीरीज़ थी, क्राइम थ्रिलर। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री सीरीज़ जो है कॉमेडी में गीतांजलि कुलकर्णी को मिला था, ये मदर बनी थी गुल्लक सीजन थ्री में। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री ड्रामा सीरीज़ में रवीना टंडन को उनकी सीरीज़ आरण्यक के लिए। वेब सीरीज़ फिल्म की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल फिल्म में दसवीं नामक जो फिल्म आई थी अभिषेक बच्चन की उसे, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री तापसी पन्नू उनकी जो फिल्म आई थी लूप लपेटा उसके लिए। तो ये कुछ अवार्ड्स आप देख सकते हैं एक बार। एटीपी अवार्ड्स में कार्लोस अल्कराज गार्सिया जो कि स्पेन के खिलाड़ी हैं, इनको एटीपी नंबर वन प्लेयर चुना गया है एटीपी अवार्ड्स में।
ISA award 2021-22 for service of humanity ये बहरीन के द्वारा दिया जाता है। नेपाल के नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर संदूक रोहित को मिला है। संदूक रोहित को और भी कई सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं, जैसे पद्मश्री भारत सरकार भी उन्हें दे चुकी है। इसके अलावा रमन मैग्सेसे अवार्ड भी उन्हें प्राप्त हो चुका है। रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है नोबल प्राइज़ कहा जाता है एशिया का। Doctor Patangrao Kadam memorial award मिला है अदार पूनावाला को देवेंद्र फडणवीस की तरफ से, ये महाराष्ट्र का दिया जाने वाला अवार्ड है। Harvard school of law centre की तरफ से, हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर की तरफ से अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप भी मिला है हमारे सीजेआई को, डी वाई चंद्रचूड़ को। देन इसके बाद world habitat award UN habitat के द्वारा जो दिया जाता है, इस बार ओडिशा को मिला है। ओडिशा राज्य की एक पहल है जगह मिशन। जगह मिशन बेसिकली एक हम लोग कह सकते हैं स्लम ट्रांसफॉर्मेशन पहल है, स्लम अपग्रेडेशन पहल है। झुग्गी झोपड़ियों को ओडिशा अपने राज्य में ख़त्म कर देना चाहता है और एक झुग्गी झोपड़ी मुक्त राज्य बनना चाहता है। तो जगह मिशन वहाँ पे चल रहा है इसके लिए। जगह मिशन को यूएन हैबिटेट का वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड मिला है 2023 का। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जनवरी में हर साल दिए जाते हैं और ग्यारह बच्चों को इस बार मिले हैं। छः बॉयज़ हैं, पांच गर्ल्स हैं। इनको किन किन कैटेगरीज में दिए जाते हैं? आर्ट के क्षेत्र में, कल्चर के क्षेत्र में और बहादुरी के क्षेत्र में, इनोवेशन के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में, सामाजिक सेवा, खेल में उनके उत्कृष्टता के लिए ये पुरस्कार दिए जाते हैं। शैक्षिक क्षेत्र में इस बार पुरस्कार नहीं दिया गया है और उत्तर प्रदेश और बिहार से भी किसी स्पेसिफिक बच्चे को पुरस्कार नहीं मिला है। तो हम इसमें बस ये ध्यान रखिएगा कि ग्यारह बच्चे हैं, पाँच छः बॉयज़, पाँच गर्ल्स। देन इसके बाद five star eat right station की रेटिंग अभी वाराणसी कैंट स्टेशन को मिली है उत्तर प्रदेश से और ये दूसरा ऐसा स्टेशन बन गया है जिसको फाइव स्टार की ईट राइट स्टेशन की रेटिंग मिली है। इससे पहले उत्तर प्रदेश का पहला जो स्टेशन था जिसको रेटिंग मिली थी वो था प्रयागराज जंक्शन। अस्सीवां गोल्डन ग्लोब अवार्ड पुरस्कार आ गया था और ये काफ़ी चर्चा में रहा था क्योंकि एक भारतीय फिल्म ने भी एक अवार्ड कैटेगरी में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग की कैटेगरी में पुरस्कार जीता है। तो सर्वश्रेष्ठ टीवी श्रृंखला या टीवी सीरीज का पुरस्कार मिला था संगीत या कॉमेडी में एबट एलिमेंट्री को। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला था मोशन पिक्चर के लिए स्टीवन स्पीलबर्ग को द फेबलमैन्स फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ मोशन पिक्चर गैर अंग्रेजी भाषा की रही थी अर्जेंटीना। देन इसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था मोशन पिक्चर ड्रामा कैटेगरी में केट ब्लैंशेट को टार नामक फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मोशन पिक्चर ड्रामा में मिला था ऑस्टिन बटलर को एल्विस नामक फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ मूल गीत, सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल सॉन्ग का पुरस्कार मिला था मोशन पिक्चर में R R R R R film का सॉन्ग जो था नाटू नाटू। और बेस्ट फिल्म का अवार्ड इसमें मोशन पिक्चर ड्रामा कैटेगरी में मिला था द फेबलमैन्स नामक फिल्म को ही, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा जो आर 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 फिल्म में जो नाटू नाटू गीत लिखा है वो लिखा किसने है? वो चंद्र बोस ने लिखा है गीत और इसको म्यूजिक दिया था एम एम कीरवानी ने। तो ये कुछ एडिशनल आप ध्यान रख सकते हैं। गोल्डन ग्लोब बहुत ज़रूरी है, पूछा जरूर जाएगा। आगे है यूनाइटेड नेशंस मेडल, ये यूनाइटेड नेशंस के द्वारा भारत के पीस कीपर्स को मिला था उनकी एग्जाम्पलरी सर्विस सर्विसेज के लिए, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, पराक्रम दिवस, सुभाष चंद्र बोस की जयंती के दिन ये अवार्ड अनाउंस किए जाते हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। तो इस साल किसी इंडिविजुअल को अवार्ड नहीं मिला है, संस्थागत श्रेणी में यानी कि इंस्टीट्यूट की कैटेगरी में अवार्ड मिला है ओडिशा राज्य के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को और लुंगफोई फायर स्टेशन मिजोरम को, दोनों को इंस्टीट्यूशन की कैटेगरी में। आगे अवार्ड्स है बत्तीसवां जी डी बिरला अवार्ड्स, ये नीलेश मेहता को पुरस्कार मिला है। परमवीर चक्र अवार्डीज जो हैं इनके नाम एक बार ज़रूर आप देखिएगा। और सबसे खास बात यह है कि परमवीर चक्र अवार्डीज़ हैं, इनके नाम अब रखे जाएंगे अंडमान निकोबार आइलैंड्स के नाम पर। जैसे कि अंडमान निकोबार के कुछ आइलैंड्स हैं, उनका नाम अब इन परमवीर चक्र अवार्डीज़ के नाम पर होंगे। जैसे सोमनाथ शर्मा है तो सोमनाथ आइलैंड एक आइलैंड का नाम रखा गया है। और उसके बाद जदुनाथ आइलैंड एक नाम रखा गया है। उसके बाद जैसे आप देखेंगे इक्का आइलैंड करके एक आइलैंड का नाम रखा गया है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो इन सारे परमवीर चक्र अवार्डीज़ के नाम 21 आइलैंड कर दिए गए हैं। 21 आइलैंड अब उनके नाम से जाने जाएंगे, ठीक है। इनके नाम आप जरूर स्क्रॉल करके एक बार देख सकते हैं। क्वेश्चन बनने की संभावना कम है, लेकिन रेयर केस में क्वेश्चन बन सकता है कि किनका नाम, किनके नाम पर आइलैंड का नाम नहीं रखा गया है। विक्रम बत्रा का नाम भी इसमें शामिल है। आगे हम लोग बढ़ते हैं best police station award. Best police station award का पुरस्कार मिला है अस्का पुलिस स्टेशन जो गंजाम डिस्ट्रिक्ट ओडिशा में है, इसको फर्स्ट प्राइज मिला है। Second prize Gangapur police station जो गंजाम ओडिशा में है ही है, उसको second prize. Banbasa police station जो है बनबासा उत्तराखंड में, इसको थर्ड प्राइज। आईसीसी अवार्ड्स आते हैं हर साल, तो सबसे बड़ा पुरस्कार होता है ICC men's cricketer of the year का, इसको sir Garfield Sobers trophy award भी कहा जाता है। तो men's cricketer of the year का पुरस्कार मिला है बाबर आजम को, जो कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। उसके बाद आईसीसी महिला cricketer of the year Rachael Heyhoe Flint trophy इनको मिलती है। ये नताली स्कीवर को मिली है, जो कि इंग्लैंड से, इंग्लैंड की प्लेयर हैं। ICC men's one day cricketer of the year का पुरस्कार भी बाबर आजम को मिला है, ठीक है। ICC women's one day cricketer of the year का पुरस्कार मिला है नतली स्कीवर को। ICC men's T twenty cricketer of the year का पुरस्कार एक भारतीय क्रिकेटर सूर्य कुमार यादव को मिला है भारत से। आईसीसी महिला T twenty cricketer of the year का पुरस्कार मिला है ताहलिया मैग्रॉथ को, जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं। ICC men's test cricketer of the year का अवार्ड मिला है बेन स्टोक्स को, Ben Stokes. ICC men's emerging cricketer of the year Marco Jansen, ये साउथ अफ्रीका के प्लेयर हैं। ICC women's emerging cricketer of the year का पुरस्कार रेणुका सिंह को, ये भारत से हैं। फिर आगे यही इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप नोट कर सकते हैं। हम लोग बढ़ते हैं आगे। Green railway certification, green Indian green building council के द्वारा ये मिला है विशाखापट्टनम के रेलवे स्टेशन को।
फिर पद्म पुरस्कार जो साल भर पूछे जाएँगे, पद्म पुरस्कारों में इस बार छह पद्म विभूषण हैं, नौ पद्म भूषण में पद्मश्री पुरस्कार आए हैं। पुरस्कार पाने वालों की सूची में उन्नीस महिलाएँ हैं और विदेशियों N R I P I O और ओ सी आई कैटेगरी में दो व्यक्ति हैं, सात व्यक्तियों को मरणोपरांत दिया गया है, ठीक है। मरणोपरांत जिनको दिया गया है उनका नाम यहाँ पे लिखा भी हुआ है। बालकृष्ण दोषी मरणोपरांत इनको पद्म विभूषण मिला है। जाकिर हुसैन इनको कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण मिला है। एस एम कृष्णा सार्वजनिक मामले यानी पब्लिक अफेयर्स के मामले में इनको पद्म विभूषण मिला है। दिलीप महालनोबिस, ठीक है, ये औषधि के क्षेत्र में इनको पद्म विभूषण मिला है। श्रीनिवास वर्धन इनको साइंस एंड इंजीनियरिंग के क्षेत्र में पद्म विभूषण मिला है। मुलायम सिंह यादव पब्लिक अफेयर्स या फिर पॉलिटिक्स हम लोग कह सकते हैं, पद्म विभूषण इन्हें मिला है। पद्म विभूषण के छह पुरस्कार फिर आ जाते हैं पद्म भूषण पर। पद्म भूषण में सबसे पहले Shri S L Bhyrappa literature और एजुकेशन से, कुमार मंगलम बिरला उद्योग और व्यापार से, दीपक धार साइंस एंड इंजीनियरिंग से, सुश्री वाणी जयराम कला से, स्वामी चिन्ना जीयर अध्यात्मवाद यानी स्पिरिचुअलिज्म से, फिर सुम, सुमन कल्याणपुर ये कला के क्षेत्र से, और कपिल कपूर लिटरेचर और एजुकेशन से, सुधा मूर्ति सोशल वर्क यानी सामाजिक कार्य से, और कमलेश डी पटेल अध्यात्म से। इसमें अवार्डीज़ में उत्तर प्रदेश के कोई अवार्डीज़ नहीं, उत्तर प्रदेश के अवार्डी सिर्फ पद्म विभूषण में मुलायम सिंह यादव हैं, ठीक है। फिर कुछ उत्तर प्रदेश और बिहार के पद्मश्री देख लीजिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश के एग्जाम्स और बिहार के एग्जाम्स जो है नॉर्थ इंडिया के लोग काफ़ी देते हैं। तो श्री राधा चरण गुप्ता ये साहित्य और एजुकेशन के क्षेत्र से उत्तर प्रदेश के अवार्डी, विश्वनाथ प्रसाद तिवारी लिटरेचर और एजुकेशन से उत्तर प्रदेश से, आनंद कुमार लिटरेचर और एजुकेशन से बिहार से, अरविंद कुमार लिटरेचर साइंस और इंजीनियरिंग से उत्तर प्रदेश से, फिर इसके बाद उमा शंकर पांडे सामाजिक कार्य से उत्तर प्रदेश से, मनोरंजन साहू चिकित्सा के क्षेत्र से उत्तर प्रदेश से, ऋत्विक सान्याल कला के क्षेत्र से उत्तर प्रदेश से, दिलशाद हुसैन उत्तर प्रदेश से, कला के क्षेत्र में सुभद्रा देवी कला के क्षेत्र से बिहार में, और कपिल देव प्रसाद कला के क्षेत्र से बिहार में। बुक्स एंड ऑथर में हम देखेंगे, बुक्स एंड ऑथर में सबसे पहले प्रिंस हैरी के कुछ संस्मरण हैं जिसको जे आर मोरिंगर ने कंपाइल किया है। तो ये स्पेयर नामक मेमोरीज हैं या जो है मेमोयर या फिर संस्मरण है प्रिंस हैरी का। Chief minister diary number one ये हिमंता बिस्व शर्मा की डायरी है, ये पब्लिश की गई है उनके द्वारा। चीफ मिनिस्टर ऑफ असम के तौर पर जो उनका पहला कार्यकाल है उसमें उन्होंने क्या क्या महत्वपूर्ण निर्णय लिए उसके बारे में उन्होंने बताया। Chief minister diary number one. Ambedkar a life इस पुस्तक के लेखक हैं शशि थरूर, ये उनकी लेटेस्ट किताब है, ध्यान रखिएगा नाम। शशि थरूर की कोई भी नई किताब बहुत पूछते हैं एग्जाम में। ग्लोबल फैमिली डे एक जनवरी को होता है, ब्रेल दिवस चार जनवरी को, प्रवासी भारतीय दिवस नौ जनवरी को होता है। इस बार इसकी थीम थी Indian diaspora a reliable partner in in India's progress in the Amrit Kaal.
इसके बाद वर्ल्ड हिंदी डे, यानी कि वैश्विक हिंदी दिवस 10 जनवरी को ही होता है। मानव तस्करी के प्रति जागरूकता दिवस 11 जनवरी को। नेशनल रोड सेफ्टी वीक ये मनाया गया था इस बार 11 से 17 जनवरी को। नेशनल यूथ डे ये 12 जनवरी को होता है, स्वामी विवेकानंद जी के बर्थडे पर। इंटरनेशनल यूथ डे कब होता है आपको याद होना चाहिए, 12 अगस्त। पिछहत्तरवां इंडियन आर्मी दिवस, इंडियन आर्मी दिवस भारत के पहले फील्ड मार्शल कोंडेड्रा मडप्पा करियप्पा के सम्मान में मनाया जाता है। पहली बार ऐसा हुआ कि दिल्ली को छोड़कर इस बार बेंगलुरु में समारोह का आयोजन हुआ है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का फाउंडेशन डे ये पंद्रह जनवरी को होता है। इसके बाद नेशनल स्टार्टअप डे ये सोलह जनवरी को होता है। स्टेटहुड डे त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय का ग्यारह इक्कीस जनवरी होता है। तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाते हैं, सुभाष चंद्र बोस जी की एनिवर्सरी होती है इसमें, और एक सौ छब्बीसवीं जयंती इस बार थी, 2022 में 125वीं जयंती मनाई गई थी। इंटरनेशनल एजुकेशन डे ये 24 जनवरी को होता है। उत्तर प्रदेश का राजत्व दिवस 24 जनवरी को होता है। इस बार इसकी थीम थी निवेश और रोजगार, इन्वेस्टमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट। उत्तर प्रदेश दिवस मनाए जाने की घोषणा 2017 में उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल राम नाईक ने की थी। उसके बाद national girl child day, national girl child day ये 24 जनवरी को होता है। इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे ये 11 अक्टूबर को होता है। राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर सर्वाइकल कैंसर जागरूकता माह मनाने के लिए सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ देश का पहला इंडिजिनसली डेवलप्ड टीका जो है सर्वावैक इसको भी पेश किया है, ठीक है, जिसके बारे में हम पहले भी आपको बता चुके हैं कई बार। नेशनल वोटर्स डे होता है 25 जनवरी को। इस बार इसकी थीम थी nothing like voting, I vote for sure. National tourism day होता है 25 जनवरी को और इंटरनेशनल टूरिज्म डे होता है 27 सितंबर को। हिमाचल प्रदेश का पूर्ण राज्यत्व दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को। नेशनल टूरिज्म डे हम बता चुके हैं आपको, चौहत्तरवां रिपब्लिक डे था इस बार। पहली बार 21 तोपों की सलामी 105 मिलीमीटर की भारतीय फील्ड गन से दी गई थी। पहली बार कर्तव्य पथ पर मार्च करते हुए मिस्र के सशस्त्र बलों का बैंड और मार्चिंग दल समारोह का हिस्सा था, क्योंकि मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी जो है हमारे मुख्य अतिथि थे, मुख्य अतिथि थे। और सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में, सी ओ पी ट्वेंटी सेवन में एक्चुअली जब हमारे P M Modi Modi ji participate करने गए थे तब उन्हें जो है मौका मिला था अब्दुल फतेह अल सीसी को यहाँ पर 26 जनवरी 2023 में इन्वाइट करने का। इंटरनेशनल होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे ये हर साल मनाया जाता है 27 जनवरी को। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो 6 मिलियन यहूदी धर्म के लोग मारे गए थे उनको सम्मानित करने के लिए, उनके बलिदान को याद करने के लिए और ना भूलने देने के लिए भी हम लोग कह सकते हैं इंटरनेशनल होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे मनाया जाता है। डेटा प्राइवेसी डे ये 28 जनवरी को मनाया जाता है। थिंक प्राइवेसी फर्स्ट इस बार थीम थी। डिफेंस में सबसे पहले नेवल एक्सरसाइज वरुण हुई थी। वरुण भारत और फ्रांस की एक्सरसाइज है, ध्यान रखिएगा। इंडिया इजिप्ट का पहला जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज हुआ था साइक्लोन वन के नाम से, ठीक है। इंडिया और इजिप्ट का joint training exercise cyclone one के नाम से कहाँ पे हुआ? जैसलमेर राजस्थान में।
Joint exercise Veer guardian, Veer guardian हुआ था जापान के हयाकुरी एयरबेस में, एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, भारत और जापान करते हैं। गार्जियन शब्द से नोट करिएगा, गार्जियन जहाँ पे भी लगा हो, वीर गार्जियन हो, धर्म गार्जियन हो, ये एक्सरसाइज होती है जापान के साथ, ठीक है। उसके बाद ब्रह्मोस हवाई प्रक्षेपण मिसाइल के विस्तारित रेंज का सफल परीक्षण यहाँ पे किया गया था Sukhoi three, Sukhoi thirty M K Y विमान से। इंडिया रशिया के बीच पैक्ट हुआ था, आपको याद होगा साल डेढ़ साल पहले, कि India Russian rifles private limited एक सृजित किया गया है और ये A K two two zero three Kalashnikov assault rifles जो हैं भारत में बनाई जाएंगी रशिया और भारत के सहयोग से। तो इनका प्रोडक्शन शुरू हो चुका है हाल में। इन राइफल्स को कहाँ पर बनाया जा रहा है? अमेठी में, उत्तर प्रदेश के अमेठी में Kalashnikov A K two zero three rifles बनना शुरू हो गई हैं। Surface to surface missile Pralay जो है इसका सफल परीक्षण हो चुका है। इसकी रेंज 150 से 500 किलोमीटर्स तक है और इसको मोबाइल लॉन्चर से लॉन्च किया जा सकता है। Fast patrol vessel F P V Kamla Devi को यहाँ पर जो है कमीशन कर दिया गया है। इंडियन कोस्ट गार्ड में इनको, इसको शामिल कर दिया गया है। तो ये फिफ्थ शिप है फाइव पेट्रोल वीजल की श्रेणी में। पेट्रोल वीजल है ये, ध्यान रखिएगा, fast patrol vessel I N S Kamla Devi. भारतीय सेना द्वारा पहली दो मंजिला थ्री डी प्रिंटेड आवास का शुभारंभ किया गया है। थ्री डी प्रिंटेड एकोमोडेशन इसको कहाँ बनाया गया है? अहमदाबाद छावनी में, अहमदाबाद कैंट में। भारत के सैनिकों ने पहली बार अपनी तरह की पहली three D printed mobile dwelling unit का उद्घाटन किया है। तो भारत की पहली ये three D printed two storey accommodation कहाँ पे बनाई गई है? अहमदाबाद में। यही आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। कलवरी क्लास की जो हम लोग पनडुब्बी बना रहे हैं लगातार, पांच पनडुब्बियाँ उसमें बननी है, तो वागीर जो है इसको फाइनली इंडक्ट कर दिया गया है नेवी में, मुंबई में। तो जो ये कलवरी क्लास की वीजल्स हैं, सबमरीन्स हैं जो बेसिकली, ये कौन कौन सी यहाँ पे बन चुकी हैं आपको पता होगा। करंज बन चुकी है, करंज है, एक वेला है, I N S वेला है, ठीक है। तो इस तरीके के शिप्स बन रही हैं। ये फिफ्थ है कलवरी क्लास की वागीर, इसको शामिल कर लिया गया है इंडियन नेवी में, कहाँ पे? मुंबई में। आगे है कि deployment of the largest contingent of women peace keepers, महिला शांति सैनिकों की अब तक की सबसे बड़ी टुकड़ी की तैनाती अबई सूडान में किसने की है? भारत ने। संयुक्त राष्ट्र मिशन के तहत भारतीय सेना ने सूडान में संयुक्त राष्ट्र अंतरिम सुरक्षा बल के लिए महिला शांति सैनिकों की अब तक की सबसे बड़ी फौज को तैनात किया है। फर्स्ट सैटेलाइट लॉन्च सेंटर जो है यूरोपियन यूनियन का, इसको जो है इनॉग्रेट किया गया है आर्कटिक स्वीडन में, या फिर सिंपल आप याद रखिए कहाँ पे, स्वीडन में। अब B S F security exercise operation alert ये कच्छ और बाड़मेर में किया गया था बी एस एफ के द्वारा। साइंस टेक में सबसे पहले India first five G powered colonoscopy conduct किया गया था, किसके द्वारा? भारती एयरटेल अपोलो हॉस्पिटल्स के द्वारा। इन्होंने health net global, Amazon web services और अवेशा के साथ मिलकर के पहला फाइव जी संचालित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस गाइडेड कोलोनोस्कोपी परीक्षण कंडक्ट किया।
स्टारलिंक इंटरनेट सैटेलाइट लॉन्च किया है कैलिफ़ोर्निया मतलब कैलिफ़ोर्निया में यूएस ने लॉन्च किया है स्पेस एक्स कंपनी ने। India first 5G enabled drone Sky Hawk को, को यहाँ पे दिखाया गया था संबलपुर ओडिशा में। आईजी ड्रोन्स जो स्टार्टअप है उसने अपना पहला 5G enabled drone sky hawk को विकसित किया है। इसका इस्तेमाल रक्षा और चिकित्सा क्षेत्र के अलावा कृषि जैसे अन्य क्षेत्रों में किया जा सकता है। I P six seven rated है, यानी कि नॉर्मल जो पानी के छींटे हैं या बारिश में भी हल्की बारिश में उड़ सकता है और ये नाविक और G G P S navigational satellite combination के माध्यम से कंट्रोल किया जा सकता है। तो इंडिया के पहले फाइव जी इनेबल्ड ड्रोन का क्या नाम है? स्काई हॉक नाम है। इसको कहाँ पे दिखलाया गया है, डेवलप किया गया संबलपुर ओडिशा में। किस स्टार्टअप ने डेवलप किया? आई जी ड्रोन्स ने। बस इतना काफ़ी है। पृथ्वी टू सतह से सतह पर मार करने वाली शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण चांदीपुर से किया गया है। 2003 में भारत के सामरिक बल कमान में इसको शामिल किया गया था। लगातार इसके कई परीक्षण होते रहते हैं और अभी फाइनल टेस्टिंग इसकी हुई है। मारुत ड्रोन्स को डीजीसीए का सर्टिफिकेशन मिला है ए जी थ्री सिक्सटी फाइव ड्रोन्स के लिए। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय से टाइप प्रमाणन अनुमोदन प्राप्त कर लिया इन्होंने। स्वस्थ गर्भ ऐप की चर्चा में आया था। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की यानी कि आईआईटी रुड़की और दिल्ली एम्स ने मिलकर के गर्भवती महिलाओं को प्रसव से पहले देखभाल और वास्तविक समय पर चिकित्सा सहायता प्रदान करने के लिए मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। इसका नाम है स्वस्थ गर्भ। भारत का पहला स्वदेशी रूप से निर्मित operating system, mobile operating system भार ओएस इसका नाम है। इसको यहाँ पे दिखलाया गया था कि भार ओएस जो है इसको आ, हम लोग मतलब यूज़ कर सकते हैं मोबाइल में। आईआईटी मद्रास की incubated firm J and K operations ने इसको बनाया है। एंड्रॉयड के विपरीत इसमें डिफ़ॉल्ट गूगल ऐप सर्विसेज नहीं। जैसे एंड्रॉयड का कोई भी फ़ोन आप लेते हैं उसमें डिफ़ॉल्ट गूगल ऐप और सर्विसेज होती ही हैं और कई बार आप उनको हटा भी नहीं सकते हैं, फोर्स स्टॉप कर सकते हैं खाली। लेकिन ये भार ओएस ऐसा है जो क्लीन ऑपरेशन यहाँ पे उपलब्ध करवाएगा और इसमें डिफ़ॉल्ट गूगल ऐप या सर्विसेज नहीं होंगे। भारत के पहले indigenously developed mobile operating system का नाम भार ओएस है। इसको रट लीजिएगा, भार ओएस, इसकी स्पेलिंग भी देख लीजिएगा क्योंकि यही सवाल बनेगा। उसके बाद exoplanet L H S four seventy five B, ये पृथ्वी से इकतालीस लाइट ईयर दूर है। इसको जेम्स वेब टेलीस्कोप ने देखा है और कहा है कि पृथ्वी जैसा दिखने वाला एक ग्रह है। लो ऑर्बिट स्पेस स्टेशन एक बना रहे हैं जहां पर एक बिजनेस पार्क, रेस्टोरेंट्स वगैरह ओपन की जा सकें। इसमें कई सारी कंपनीज इन्वॉल्व है, जैसे blue origin, blue origin Jeff Bezos की कंपनी, फिर सियरा स्पेस, अमेजॉन के कई डिवीजनों और अन्य कंपनियों के साथ अंतरिक्ष में पहली व्यावसायिक अर्थव्यवस्था शुरू करने की बातें यहाँ पे हो रही हैं। जब ये चीज़ें डेवलप करेंगी तो और ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी होगा। अभी इतना ही ध्यान रखिए। जूस मिशन जो है, JUICE mission European space agency का सबसे पहले ये किसके लिए है? जूस से ही, जूस का फुल फॉर्म यहाँ पर है जुपिटर आईसी मून्स एक्सप्लोरेशन। तो जुपिटर के मून्स को या जुपिटर के सैटेलाइट्स को यहाँ पर अन्वेषण करना चाहते हैं इस जूस मिशन के तहत, जो कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है। जुपिटर के जो सैटेलाइट्स हैं, जैसे कि यूरोपा है, जैसे कि गैनीमेड है, जैसे कि कैलिस्टो है, इन पर जो है मिशन भेजा जाएगा जूस मिशन के तहत।
obituaries देखेंगे सबसे पहले Pele, Edson Arantes do Nascimento Nascimento, इनका फुल फॉर्म मतलब पूरा नाम है, इनको पेले कहते थे शॉर्ट में। ब्राजीलियन फुटबॉलर हैं, ब्राज़ील को तीन बार विश्व कप इन्होंने जिताया। इनको सदी का एथलीट यहाँ पे नामित किया गया था इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, मीर बरकत अली वलाशन मुकर्रम शाह बहादुर हैदराबाद के आखिरी और आठवें निज़ाम थे, नहीं रहे। Walter Cunningham Walter Cunningham Apollo seven lunar module pilot थे और नासा का जो अपोलो मिशन था उसके आखिरी जीवित व्यक्ति थे, जीवित एस्ट्रोनॉट ये नहीं रहे। हीराबेन मोदी, नरेंद्र मोदी जी की माँ नहीं रही थी। शरद यादव जेडीयू के प्रेसिडेंट, चार बार राज्यसभा सदस्य रहे, सात बार लोकसभा सदस्य रहे, एक बार केंद्रीय मंत्री के पद पर रहे, ये नहीं रहे। बालकृष्ण दोषी, ये मॉडर्न आर्किटेक्चर का पॉइनर इनको कहा जाता है, आधुनिक वास्तुकला के प्रणेता, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है इन्हीं का ब्रेन चाइल्ड था, मुख्य वास्तुकार सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के यही थे Balkrishna Doshi. Shri Keshari Nath Tripathi former governor West Bengal के, ये नहीं रहे। अब स्कीम्स कैंपेन्स पर आ जाते हैं। मांग देछू जल विद्युत परियोजना फाइनली कंप्लीट हो चुकी है। संयुक्त रूप से इस परियोजना का उद्घाटन किया गया था भूटान के प्रधानमंत्री लॉत शेरिंग के द्वारा और प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा 2019 में। ये सवाल आया भी था यूपीपीएससी 2019 में, अगर आपको याद हो तो। तो ये फाइनली पूरा हो चुका है। भूटान में ड्रक ग्रीन पावर कॉरपोरेशन को ये परियोजना सौंप दी गई है फाइनली, और भारत के सहयोग से ये बनी थी। नेशनल अर्बन टेक्नोलॉजी मिशन, ये पाँच वर्ष के लिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का व्यय इसमें किया जाएगा। नेशनल अर्बन टेक्नोलॉजी मिशन ये ministry of housing and urban affairs का है, ध्यान रखिएगा। इसमें साढ़े चार हज़ार म्यूनिसिपल सर्विसेज और इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम होने वाला है। प्रज्वला चैलेंज ये किया गया है दीनदयाल दीनदयाल उपाध्याय योजना नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत ये प्रज्वला योजना लॉन्च की गई है। इसके तहत जो आइडियाज़ मंगाए गए हैं विभिन्न इंडिविजुअल्स के, इंटरप्राइज के, स्टार्टअप्स के, प्राइवेट सेक्टर के और अदर लोगों के, जो रूरल इकोनॉमी में सहयोग कर सकें। तो रूरल इकोनॉमी को कैसे बेहतर बना सकते हैं, इसके लिए आइडियाज़ दिए जाएंगे प्रज्वला चैलेंज के तहत। भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन चर्चा में है। आपको पता होना चाहिए कि पाइपलाइन कहाँ से कहाँ है, कितनी लंबी है। एक सौ इकतीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी होगी। ये एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच किलोमीटर बांग्लादेश में होगी, पाँच किलोमीटर भारत में। नुमालीगढ़ ऑयल रिफाइनरी से बेसिकली इसमें फ्यूल बांग्लादेश भेजा जाएगा। बांग्लादेश के पर्वतीपुर डिपो तक ईंधन पहुंचाया जाएगा। सिलीगुड़ी में स्थित जो नुमालीगढ़ का मार्केटिंग टर, टर्मिनल है उससे पाइपलाइन के माध्यम से वहाँ बांग्लादेश में पर्वतीपुर डिपो में ईंधन पहुंचाया जाएगा। Young professional scheme India UK की है। अठारह से तीस वर्ष के बीच के लोगों को प्रमोट किया जाएगा और वहाँ पर दो साल के लिए ब्रिटेन में बिना किसी स्पॉन्सर के भारत के लोग रह सकेंगे। ध्यान रखिएगा ये इंडिया की स्कीम नहीं है, यूके की स्कीम है जो विभिन्न कंट्रीज़ के साथ वो कंडक्ट कर रहा है और इसमें इन्होंने भारत को भी पार्टनर बनाया है।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ये इंटीग्रेटेड फ़ूड सिक्योरिटी स्कीम के रूप में जारी कर दी गई है। अब जो है इस नई योजना का नाम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है और ये एक तरीके से सबस्यूम कर लेगी जो पहले दो स्कीम्स चलती थी, जैसे कि अन्नदाता आय योजना के तहत जो अन्न दिया जाता था वो अब इसी स्कीम के अंतर्गत समाहित कर लिया गया है। आप जानते हैं कि पहले जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंतर्गत जो स्कीम चलती थी अन्नदाता आय योजना और नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जो राशन दिया जाता था, अब जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जब से कोविड आया है इसी में सर्वाधिक बेनिफिट दिया जा रहा है। तो उन दो स्कीम्स को अब यहाँ पर सबस्यूम कर लिया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ने, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि जब एक ही बेनिफिशरी टारगेट है और एक ही मैकेनिज्म है, एक ही तरीके के अधिकारियों को फूड डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो कई स्कीम्स के नाम होने का कोई फ़ायदा नहीं है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत ही अब गरीब व्यक्तियों को नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत राशन मिलेगा हर महीने। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं rising India through spiritual empowerment. ये राइज इनिशिएटिव जो है भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने राजस्थान के माउंट आबू में शुरू किया था। इसके बाद India first green hydrogen blending project, India first green hydrogen blending project की शुरुआत एनटीपीसी लिमिटेड ने की है, ठीक है, एनटीपीसी लिमिटेड। कवास सूरत में इसको शुरू किया गया, ध्यान रखिएगा। सूरत में कवास में पीएनजी नेटवर्क में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। परियोजना एनटीपीसी और गुजरात गैस लिमिटेड के बीच एक संयुक्त पहल होगी। इससे पहले जो हाइड्रोजन ब्लेंडिंग का काम है ब्रिटेन, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया जैसे देश ही कर पाए थे। अब इंडिया भी इन देशों में शामिल हो चुका है जिनके पास हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट होगा। आगे है electronic supreme court reports project, E S C R project supreme court ने जारी किया था। 26 जनवरी को उन्होंने कहा था कि करीब सुप्रीम कोर्ट के चौंतीस हज़ार डिसीजन जो हैं अलग अलग भाषाओं में मुफ्त प्रदान किए जाएंगे, इसको पब्लिक वकील वकील छात्र जो कानून के हैं वो एक्सेस कर सकेंगे, नॉर्मल पब्लिक भी एक्सेस कर सकेगी और उन डिसीजंस को पढ़ सकेगी। स्मार्ट प्रोग्राम आयुष के तहत जारी किया गया था आयुष रिसर्च को मेन स्ट्रीम करने के लिए और टीचिंग प्रोफेशनल्स को टीचिंग प्रोफेशनल्स को प्रमोट करने के लिए कि वो आयुष के क्षेत्र में रिसर्च करें। तो जाहिर सी बात है कि रिसर्च करने के लिए चाहिए होता है रिसोर्स, अनुदान चाहिए होता है, उपकरण चाहिए होते हैं, तो उसी के तहत इसमें फंड यहाँ पे उपलब्ध किए जाएंगे स्मार्ट प्रोग्राम के तहत। जो लोग भी आयुष के क्षेत्र में रिसर्च करना चाहते हैं उनको यहाँ पे सपोर्ट किया जाएगा। आगे हम लोग बढ़ जाते हैं, national green hydrogen mission announce किया गया है। इसका अभी प्रारंभिक उद्देश्य बताया गया है कि 2030 तक प्रति वर्ष पाँच billion metric metric ton hydrogen का उत्पादन करना है। इस उत्पादन के लिए प्रारंभिक परिव्यय किया जाएगा करीब बीस हज़ार करोड़ रुपए। अगर एग्जैक्ट फिगर पूछ लें तो ये उन्नीस हज़ार सात सौ चवालीस करोड़ रुपयों का व्यय यहाँ पे किया जाएगा। प्रधानमंत्री जी ने वाराणसी की यात्रा की, की थी तेरह जनवरी को करीब और टेंट सिटी का उद्घाटन किया था वाराणसी में। विश्व की सबसे लंबी क्रूज यात्रा जो है एम वी गंगा विलास, इसको भी हरी झंडी दिखाई थी उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, और साथ ही कई सारे वाटरवेज प्रोजेक्ट को अनेबल किया था, ठीक है। तो ये एम वी गंगा विलास जो है कहाँ पे शुरू हुआ था? वाराणसी में, और कहाँ पे ख़त्म होगा? डिब्रूगढ़ में, ध्यान रखिएगा।
उत्कर्ष 2.0 ये उत्कर्ष आरबीआई से एसोसिएटेड है। ये इसका सेकंड फ़ेज़ लॉन्च कर दिया गया है 2023 से 25 तक के लिए। उत्कर्ष का सेकंड फ़ेज़ है। Adoption of AI and machine learning powered tools for data analysis and information gathering, ये इंटीग्रल पार्ट होगा उत्कर्ष का। उत्कर्ष एक तरीके से आरबीआई के प्रोजेक्ट होते हैं कि किस तरीके से वो नई टेक्नोलॉजी को अपनाएँगे और देश की अर्थव्यवस्था को बेहतर बनाएँगे। आप जानते हैं काफ़ी चर्चा में आया था कि रेसलिंग फेडरेशन ऑफ़ इंडिया के प्रेसिडेंट ब्रजभूषण शरण सिंह पर काफ़ी गंभीर आरोप लगाए थे कुछ महिला एथलीट्स ने, ठीक है? तो उन, इस मामले की जाँच करने के लिए एक कमेटी बनाई गई थी युवा मामलों के मंत्रालय के द्वारा। मैरी कॉम, डोला बनर्जी, अलकनंद अशोक, योगेश्वर दत्त, सहदेव और दो अन्य एडवोकेट उस समिति के मेंबर हैं जो उनके आरोपों की जाँच करेगी। फिर ये निधि आपके निकट इनिशिएटिव है, ये ईपीएफओ का कुल मिलाकर इनिशिएटिव है जिससे ईपीएफओ संबंधी ग्रीवेंस रिड्रेसल किया जा सके, ठीक है। 2015 में जो एक प्रोविडेंट फंड कोड चलाया गया था उसको इनोवेटिव नाम दिया गया है निधि आपके निकट। ईपीएफओ संबंधित कोई भी ग्रीवेंस है किसी कर्मचारी की तो यहाँ पर निधि आपके निकट को एक्सेस कर सकता है। तलचर फर्टिलाइजर प्रोजेक्ट जो है बनाया जाएगा ministry of chemicals and fertilizers के अंतर्गत, और ये कहा जा रहा है कि अक्टूबर 2024 में संचालित हो जाएगा तलचर कोयला गैसीकरण प्रोजेक्ट। और तलचर उर्वरक परियोजना भारत का सबसे बड़ा और पहला कोल गैसिफिकेशन संयंत्र होगा। तो भारत के पास अभी एक कोई भी कोल गैसिफिकेशन प्लांट नहीं है, लेकिन ये जल्द होगा अक्टूबर 2024 तक। इंडिया फ़र्स्ट और लार्जेस्ट कोल गैसिफिकेशन प्लांट ये बनेगा। फिर स्टेट्स की कुछ योजनाएँ हैं, जैसे Uttar Pradesh global city campaign जो है इसको लॉन्च किया गया था जी जी ट्वेंटी समिट से सौ दिन पहले, मतलब जी ट्वेंटी समिट से सौ दिन तक का ये उत्तर प्रदेश ग्लोबल सिटी अभियान शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य है कि उत्तर प्रदेश के जो नगर निगम है, नगर निकाय हैं, उनको ग्लोबल प्रैक्टिसेस के अनुसार डेवलप किया जाए। जैसे ग्लोबली जो बेस्ट प्रैक्टिसेस होती हैं उनको यहाँ के नगर निकाय फॉलो करें और अपने आप को डेवलप करें। तो उत्तर प्रदेश ग्लोबल सिटी अभियान यहाँ पे सौ दिवस का शुरू किया गया है। फिर ये आपका सहर्ष कार्यक्रम है। सहर्ष कार्यक्रम जो है चालीस स्कूल्स में त्रिपुरा गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य है चिल्ड्रन को एम्पावर करना जॉयफुल लर्निंग के लिए और एम्पैथेटिक डेवलपमेंट के लिए। तो सहर्ष प्रोग्राम बेसिकली बच्चों की लर्निंग से एसोसिएटेड है त्रिपुरा में। हैदराबाद में पाएगा कब्रों के संरक्षण और बहाली की परियोजना के लिए यूएस के द्वारा ये American ambassadors fund for cultural conservation ने यहाँ पे शुरू किया है कि पाएगा टॉम्स जो हैदराबाद में है इनका कंजर्वेशन किया जाए और इसका रिस्टोरेशन किया जाए। ओल्ड पेंशन स्कीम को रिस्टोर करने वाला पांचवा स्टेट बन गया है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश ने ओल्ड पेंशन स्कीम को रिस्टोर करने का काम किया हाल में। सारे कांग्रेस गवर्नर स्टेट्स ने ज़्यादातर कर दिया है। उद्देश्य ये है कि जो ओल्ड पेंशन स्कीम का जो बेनिफिट है वो एक बार फिर से रिस्टोर किया जाए। ओल्ड पेंशन स्कीम और न्यू पेंशन स्कीम में जो सबसे बड़ी खामी वो यही प्रतीत हो रही थी कर्मचारियों को कि न्यू पेंशन सिस्टम जो है इसमें किसी भी प्रकार के एश्योर्ड रिटर्न के बारे में नहीं बात की गई है, monthly एश्योर्ड रिटर्न। इसमें monthly एश्योर्ड रिटर्न के बारे में बात की गई थी ओल्ड पेंशन स्कीम में कि जितनी आपने आखिरी बार सैलरी ड्रॉ की थी उसकी कम से कम 50% तो आपको monthly एश्योर्ड रिटर्न मिलता ही रहेगा। लेकिन न्यू पेंशन सिस्टम में ऐसी कोई वादा नहीं किया गया है, तो यही सबसे बड़ी ग्रीवेंस है। उसके बाद ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी लाने वाला राजस्थान पहला स्टेट बन गया है, ठीक है, राजस्थान पहला स्टेट बन गया है जिसके पास एक ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी होगी। ब्लाइंड लोगों के लिए यहाँ पर काम किया जाएगा राजस्थान में। सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट चर्चा में आया था, इस पर 2007 में भारत सरकार ने रोक लगवा दी थी, ये आपको याद होना चाहिए। School of eminence scheme Punjab की गवर्नमेंट ने शुरू किया था नवीं से बारहवीं तक के स्कूलों के लिए बेसिकली। देन इसके बाद नॉर्थ इंडिया का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया था चंडीगढ़ के एडमिनिस्ट्रेटर और पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित के द्वारा तेईस January को। ये उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट ये है, नॉर्थ इंडिया का ध्यान रखिएगा। और ओवरऑल इंडिया का सबसे बड़ा कहाँ पे है, जल्दी से आप कमेंट करके बताइए। sports करंट अफेयर में हम देखते हैं, sports करंट अफेयर में हैट्रिक रणजी ट्रॉफी में जयदेव उनादकट जो है फर्स्ट बॉलर बन गए हैं जिन्होंने रणजी ट्रॉफी के पहले ही ओवर में हैट्रिक ली हो। उसके बाद F I D E world rapid और ब्लिट्स चेस चैंपियनशिप, ये F I D rapid championship एक बड़ी चैंपियनशिप मानी जाती है चेस की। तो इस चैंपियनशिप में ओपन रैपिड में स्वर्ण पदक जीता है मैग्नस कार्लसन ने, नॉर्वे के चेस प्लेयर। ओपन ब्लिट्स में मैग्नस कार्लसन ने जीता है स्वर्ण पदक। देन उसके बाद महिला रैपिड प्रतियोगिता में टेन जोंगी ने चीन की जो है इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। सविता श्री जो कि भारत की चेस प्लेयर हैं, इन्होंने महिला रैपिड में एक ब्रॉन्ज मेडल जीता है। महिला ब्लिट्स में कॉनरू हम्पी जो है सिल्वर मेडल यहाँ पे जीत पाई और महिला ब्लिट्स में बिबिसारा और सुबैया कजाकिस्तान की विनर रही। तो फिर आप ध्यान रखेंगे महिला ब्लिट्स में रजत पदक किसने जीता है, हम्पी कोनरू या फिर कोनरू हम्पी ने। Formula E world championship Hyderabad Telangana में होगी, ध्यान रखिएगा। बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में 2013 में formula one Indian grand prix के आयोजन के बाद अब तक कोई बड़ी रेस प्रतियोगिता भारत में नहीं हुई थी, लेकिन अब ये होगी ई वर्ल्ड चैंपियनशिप हैदराबाद में। उसके बाद Julius Baer challenger chess championship, इसमें प्रणव वेंकटेश विजेता थे, उप विजेता रहे थे are Praggnanandhaa. Khelo India youth games का आयोजन 30 January से 11 फरवरी के बीच होना है और भोपाल में होना है ये। इसके लिए जो सॉन्ग है, थीम सॉन्ग हिंदुस्तान का दिल धड़कने दो, शुभंकर चीता नामक आशा जो है, मतलब आशा नामक चीता जो शुभंकर है उसको जारी किया गया वहाँ के सीएम के द्वारा, मध्य प्रदेश के सीएम के द्वारा। शुभमन गिल ने न्यूजीलैंड के खिलाफ जो है दोहरा शतक लगाया था और पांचवें बल्लेबाज बन गए थे भारत के, जिन्होंने डबल सेंचुरी लगाई ओडीआई में और जो है सबसे कम उम्र में शतक लगाने वाले भारतीय बने। इनसे पहले कौन थे? ठीक एक महीने पहले बांग्लादेश के खिलाफ दोहरा शतक लगाया था ईशान किशन ने, लेकिन अब यहाँ पर रिकॉर्ड तोड़ दिया इनका शुभमन गिल ने। Indian open badminton championship Kunlavut Vitidsarn जो कि थाईलैंड के हैं, वो जीते और विक्टर एक्सेल्सन यहाँ पर डेनमार्क के रनर अप रहे। अन सेयोंग ये विनर रही विमेन सिंगल में दक्षिण कोरिया की। Akane Yamaguchi runner up. Under 18 Khelo India youth games के विजेता विजेता यहाँ पर रहा था हॉकी मध्य प्रदेश और हॉकी ओडिशा रनर अप। महिला अंडर 18 में विजेता रहा था यहाँ पर हॉकी हरियाणा। वनडे क्रिकेट की सबसे बड़ी जीत का वर्ल्ड रिकॉर्ड यहाँ पर भारत ने बनाया है। श्रीलंका को इन्होंने जो है 317 रन से हराया था, तो रनों के अंतर के मामले में सबसे बड़ी जीत अब भारत ने दर्ज कर ली है। इससे पहले ये रिकॉर्ड काफ़ी पुराना न्यूजीलैंड के नाम था, न्यूजीलैंड को उन्होंने दो दो सौ नब्बे रन से हराया था। सानिया मिर्जा ने कहा कि वो दुबई टेनिस चैंपियनशिप जो फरवरी में होगी वो उनकी आखिरी चैंपियनशिप होगी और फिर वो नहीं खेलेंगी टेबल ये माफ़ कीजिएगा टेनिस। इसके बाद आईसीसी टी ट्वेंटी और women's team of the year announce किए गए थे और विराट कोहली एकमात्र ऐसे भारतीय क्रिकेटर थे जिनको आईसीसी की ओडीआई टेस्ट और T twenty team of the year में शामिल किया गया था। न सिर्फ भारत के पूरे वर्ल्ड के एकमात्र क्रिकेटर थे जिनको अलग अलग समय पर ICC ODI team of the year में, ICC T twenty team of the year में, ICC one day team of the year में शामिल किया गया हो। उसके बाद India largest pre engineered composite football stadium इसका इनॉग्रेशन किया गया है पचानवे सौ कैपेसिटी के साथ। ये P A Sangma sports complex Meghalaya में जो है इनॉग्रेट किया गया है। इंडिया मतलब इंडिया और Meghalaya largest pre engineered composite football stadium ये है। अब आ जाते हैं समिट्स पर। समिट्स में सबसे पहले एरो इंडिया एग्जीबिशन के बारे में बात करना है हमको। रनवे टू बिलियन अपॉर्चुनिटीज इसकी थीम है। ये वैसे फेब में होनी है, तभी हमको पता चलेगा कि कितनी कंट्रीज यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रही हैं और क्या हाईलाइट है। लेकिन एक बात तय है कि ये एशिया का सबसे बड़ा हवाई प्रदर्शनी शो होता है। इंडिया मतलब एशिया लार्जेस्ट या बिगेस्ट एरो शो ये होता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद G twenty development working group की बैठक कहाँ पे हुई थी? मुंबई में। First all India annual conference of ministers of state ये हुआ था भोपाल मध्य प्रदेश में। Conference of Commonwealth presidents and presiding officers ये हुआ था ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबरा में। स्मॉल इंडस्ट्रीज एक्सपोर्ट कॉन्क्लेव ये हुआ था इंदौर मध्य प्रदेश में। छत्तीसवां इंडो फ्रेंच स्ट्रैटेजिक डायलॉग ये पाँच जनवरी 2023 को कंडक्ट हुआ था न्यू दिल्ली में। इसके बाद हम देखेंगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीट हुई थी दावोस स्विट्जरलैंड में 16 से 20 जनवरी के बीच। भारत की ओर से यहाँ पर गए थे अश्विनी वैष्णव, मनसुख मंडाविया, स्मृति ईरानी और आर के सिंह, चार मंत्री गए थे हमारे। मुख्य विषय यहाँ पर था यूक्रेन संकट, मुद्रास्फीति, जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दे। और इसमें तेलंगाना सरकार और डब्ल्यूईएफ ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे कि स्वास्थ्य सेवा और जीवन विज्ञान पर केंद्रित चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए अपना केंद्र जो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हैदराबाद में स्थापित करेगा। ये बहुत ज़रूरी हाईलाइट है, आपको याद रखना है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अपना ये फोर्थ फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का केंद्र कहाँ पे स्टैब्लिश करेगा? हैदराबाद में। ध्यान रखना है आपको, ये ज़रूरी है, आ सकता है हमारे एग्जाम में ये।
एक हाईलाइट ये है, India largest और most valuable drone startup Garuda aerospace ने इंडियन सस्टेनेबिलिटी लाउंज में इंडिया का पहला कार्बन न्यूट्रल ड्रोन जो है उसको भी दर्शाया था, एनेबल किया था। इसके बाद global IoT internet of things and M to M conference ये हुई थी न्यू दिल्ली में। Second national conference of chief secretaries ये हुई थी न्यू दिल्ली में। इसके बाद eighteenth national scouts and guides jamboree इसका आयोजन हुआ था रोहट पाली राजस्थान में। इसको इनॉग्रेट किया था हमारे प्रेसिडेंट जी ने। इंडियन लाइब्रेरी कांग्रेस का उद्घाटन हुआ था कन्नूर केरला में। पर्यावरण और जलवायु कार्य समूह की बैठक जी ट्वेंटी की हुई थी बेंगलुरु में। उसके बाद voice of global south summit ये वर्चुअल तौर पर हुई थी, हालांकि इसकी अध्यक्षता भारत ने की थी, ध्यान रखिएगा। वर्चुअल तौर पर हुआ था लेकिन मेजबानी भारत ने की थी। प्रधानमंत्री मोदी जी ने घोषणा की थी कि विकासशील देशों के लिए विकास समाधानों पर शोध करने के लिए global south centre of excellence Bharat स्थापित करेगा। हालांकि उन्होंने कोई जगह नहीं बताई कि कहाँ पर स्टैब्लिश होगा। तो भारत द्वारा मेजबानी की गई थी voice of global south summit की। इसके बाद है think twenty, think twenty meeting हुई थी भोपाल मध्य प्रदेश में। उसके बाद निर्वाचन आयोग का दूसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था न्यू दिल्ली में। Use of technology and electoral loyalty इस बार थीम थी। Four day international conference on food and nutritional security ये मोहाली पंजाब में हुआ था। B twenty India inception meet ये हुई थी गांधीनगर गुजरात में। B twenty, Y twenty, C twenty ये सब जो है जी ट्वेंटी के तहत जो विभिन्न इनिशिएटिव है उनकी मीट हो रही है भारत में अलग अलग समय पर। नेशनल गंगा काउंसिल की मीट हुई थी कोलकाता में। इसके बाद India first online gaming centre of excellence कहाँ पर स्टैब्लिश किया जाएगा इसकी जानकारी दी गई है कि मेघालय शिलोंग में India first online gaming centre of excellence को स्थापित किया जाएगा software technology park of India के तहत। आगे है eleventh bio energy summit. Bio energy summit ये न्यू दिल्ली में हुई थी, इसकी थीम थी energy transmission. Fourth India ASEAN blue economy workshop ये न्यू दिल्ली में हुआ था, इसकी थीम थी advancing partnership for sustainability. Astro tourism a sky gazing event ये हुआ था न्यू दिल्ली में। प्रधानमंत्री शिक्षुता प्रशिक्षुता मेले का आयोजन हुआ था अलग अलग जगहों पर 28 स्टेट्स यूटी में 9 January 2023 को। आगे है तीसरा national conference of heads of investigative agencies ये हुआ था जयपुर राजस्थान में। स्टार्टअप इनोवेशन वीक मनाया गया था एक हफ्ते के लिए 10 से 16 January को। सांसद खेल महाकुंभ का आयोजन हुआ था बस्ती उत्तर प्रदेश में। बस्ती के जो सांसद हैं जो हरीश द्विवेदी लोकसभा एमपी हैं बस्ती से, उन्होंने इसको ऑर्गेनाइज किया था बस्ती डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट स्पोर्ट्स महाकुंभ का आयोजन हुआ था बस्ती डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में। एशिया पैसिफिक डाक संघ की अध्यक्षता भारत के पास है चार अगले चार वर्षों के लिए, तो भारत की ओर से अध्यक्षता कौन कर रहे हैं? डाक सेवा बोर्ड के पूर्व सदस्य और कार्मिक डॉक्टर विनय प्रकाश करेंगे, ठीक है, doctor Vinay Prakash. International gas summit का आयोजन हुआ था इस्तानबुल टर्की में। हमारे भी पेट्रोलियम गैस मंत्री वहाँ पर गए थे भाग लेने। बेकल इंटरनेशनल ये हुआ था केरल में। उसके बाद 108वीं इंडियन साइंस कांग्रेस का आयोजन हुआ था नागपुर में।
राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज विश्वविद्यालय नागपुर में 108वीं इंडियन साइंस कांग्रेस का आयोजन हुआ था। हुबली धारवाड़ में 26वें नेशनल यूथ फेस्टिवल का आयोजन हुआ था। स्वामी विवेकानंद जी की 160वीं जयंती के अवसर पर इसका आयोजन हुआ था। इसकी थीम थी developed India, develop developed youth, developed India, विकसित युवा विकसित भारत इसकी थीम थी। सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन इस बार इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ था। प्रवासी अमृत भारत के लिए, अमृत भारत काल में, अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार इसकी थीम थी। आठ से दस जनवरी के बीच इसका आयोजन हुआ था। नौ जनवरी को उद्घाटन हुआ पीएम मोदी जी के द्वारा। मुख्य अतिथि थे गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली और विशिष्ट अतिथि सूरीनाम के प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी थे। और युवा प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन की मुख्य अतिथि ऑस्ट्रेलिया की मतलब member of parliament Jeneta Mascarenhas थी। एक डाक टिकट पीएम मोदी जी ने जारी किया था सुरक, सुरक्षित जाएं प्रशिक्षित जाएं नाम से। तो ये था आपका प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में इंपॉर्टेंट अपडेट। अब वाई ट्वेंटी समिट ये हुआ था न्यू दिल्ली में, मतलब ये प्लान किया जा रहा है कि अभी हुआ नहीं है, लेकिन इसके लिए लोगो वगैरह और वेबसाइट वगैरह जारी कर दिया है। वाई ट्वेंटी की मेज़बानी पहली बार इंडिया कर रहा है, क्योंकि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास है, तो जितने भी सब समिट्स होंगे वो भी इंडिया में ही होंगे। और ये पूरा मैंने ये ये भी दे दिया कि आगे कौन कौन से जी ट्वेंटी के इवेंट्स होंगे। वैसे जब आगे करंट अफेयर हम आपको देंगे मंथ वाला तो आपको डिस्कस करते रहेंगे, लेकिन अभी भी हमने बता दिया है कि आगे वाली मीटिंग जो है जी ट्वेंटी की कहाँ कहाँ पे होंगी। इंटरनेशनल टूरिज्म ट्रेड फेयर, इसको फितूर हम लोग शॉर्ट में पढ़ सकते हैं, वैसे पढ़ना नहीं चाहिए, F I T U R है। तो मैड्रिड स्पेन में हुआ था। ये दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय यात्रा प्रदर्शनियों में से एक माना जाता है। इसकी थीम थी सिटीजन ऑफ द वर्ल्ड. तिरासीवां all India presiding officers conference Jaipur में हुआ था। मसाला कांग्रेस का आयोजन हुआ था मुंबई में। इंडिया को spice bowl of the world भी कहा जाता है। उसके बाद नॉर्थ ईस्ट एग्रीकल्चरल कुंभ का आयोजन मेघालय में हुआ था। वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस का आयोजन कैनबरा में हुआ था। G twenty infrastructure working group की मीटिंग हुई थी पुणे महाराष्ट्र में। दसवां ग्लोबल सिक्योरिटी समिट हुआ था न्यू दिल्ली में। सारंग फेस्टिवल जो कि देश का सबसे बड़ा स्टूडेंट फेस्टिवल माना जाता है, ये आईआईटी मद्रास का वार्षिक सम्मेलन होता है। कल्चरल फेस्ट वैसे तो हर छोटे छोटे कॉलेज मनाते हैं, लेकिन इंडिया का सबसे पुराना और सबसे बड़ा कल्चरल फेस्ट आईआईटी मद्रास का ये फेस्ट माना जाता है। सुर सरिता सिम्फनी ऑफ गंगा कार्यक्रम ये हुआ था वाराणसी में, संस्कृति मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था और यहीं पर दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज एम वी गंगा विलास को हरी झंडी दिखाई गई थी। एम वी गंगा विलास जो है ये 27 रिवर सिस्टम से गुजरने वाला है, तो एम वी गंगा विलास 27 नदियों से गुजरेगा, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद first global tourism investor summit ये न्यू दिल्ली में आयोजित होगा, ये बताया गया है कि अप्रैल मंथ में ये होगा।
घरेलू क्रेडिट पर ये रिपोर्ट आई है केयर के द्वारा, घरेलू क्रेडिट रेटिंग कंपनी रिपोर्ट। इसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य महाराष्ट्र, फिर गुजरात, फिर तमिलनाडु। शासन के मापदंड में सर शीर्ष तीन राज्य हैं आंध्र प्रदेश, फिर तेलंगाना, फिर उत्तर प्रदेश। और पूर्वी राज्य में खर्चों के प्रबंधन के लिए सबसे अच्छा राज्य है ओडिशा। तो ये कुछ यहाँ पर रैंकिंग थी के के द्वारा, आपको याद रखना है। अब आ जाते हैं हम लोग ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स पर। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में इंडिया लास्ट ईयर की तरह फोर्थ नंबर पर है, अमेरिका टॉप पर है। बस ये यहाँ पे हाईलाइट जरूरी है। इंडिया का स्थान है यहाँ पे चौथा। इंडिया मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी की रिपोर्ट आई थी साल की शुरुआत में सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा। इसमें कहा गया था कि दिल्ली सबसे प्रदूषित शहर है, फिर फरीदाबाद है, फिर गाजियाबाद है। नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम जो है जारी कब हुआ था? भारत में 10 जनवरी 2019 को जारी हुआ था, ध्यान रखिएगा। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स अब अपडेट हो चुका है, अब आप जुलाई 2022 का नहीं याद रखेंगे, लेटेस्ट याद रखेंगे। जापान टॉप पर उसमें भी था, इस बार भी है। सिंगापुर, दक्षिण कोरिया सेकंड पर हैं दोनों, और जर्मनी और स्पेन संयुक्त रूप से थर्ड पर हैं। इंडिया का स्थान इसमें है पचासीवां, इंडिया है 85 पर। आगे है वर्ल्ड रिचेस्ट एक्टर्स रिपोर्ट, सबसे रिचेस्ट अभिनेता की रिपोर्ट में जेरी सीनफेल्ड टॉप पर हैं, फिर टायलर पेरी हैं, शाहरुख खान इसमें फोर्थ नंबर पर है, ध्यान रखिएगा। Best performing global airport report आई थी सीरियम एविएशन एनालिटिक्स के द्वारा, इन्होंने सातवें नंबर पर रखा है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली को। निक्केई एशिया की रिपोर्ट आई थी, ऑटोमोबाइल मार्केट सबसे बड़ा है चाइना चाइना के पास, फिर अमेरिका के पास, थर्ड पर भारत को रखा है इन्होंने। DSIB domestic systematically important bank की लिस्ट में एक बार फिर से आईसीआईसीआई बैंक को यहाँ पर टॉप पर, मतलब आईसीआईसीआई बैंक का हिस्सा यहाँ पर zero point zero two zero है, फिर एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है, मतलब स्टेट बैंक है, एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है। इन्हीं बैंक्स को आरबीआई कहता है टू बिग टू फेल, यानी कि इनको नहीं फेल होना, मतलब ये बैंक फेल नहीं हो सकते, टू बिग टू फेल है। और अगर ये फेल होते हैं तो जो है गवर्नमेंट इनको फंड करेगी, इनको जो है बैक करेगी, क्योंकि इनके फेल होने से फिर पूरी इकोनॉमी जो है अस्त व्यस्त हो सकती है। मतलब ये टू बिग टू फेल है, बहुत इंपॉर्टेंट बैंक है। ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स आया था ब्रांड फाइनेंस के द्वारा, तो जेनसन हुआंग टॉप सीईओ हैं ब्रांड गार्जियनशिप के मामले में, और सेकंड पर रखा गया था मुकेश अंबानी को। अठारहवीं ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। हाँ, बस इसमें ये याद रखेंगे ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट कौन जारी करता है, World Economic Forum. Business confidence index की कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज के द्वारा जारी किया जाता है। पब्लिक इंटरप्राइजेस सर्वे ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा जारी किया जाता है। ग्लोबल 500 की लिस्ट आई है ब्रांड फाइनेंस की, तो इनके अनुसार भारत का सबसे मजबूत ब्रांड जियो है और दुनिया भर के 25 मजबूत ब्रांडों में ये नौवें स्थान पर है। और 40 करोड़ से अधिक ग्राहकों के साथ रिलायंस जियो भारत का सबसे बड़ा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मोबाइल ऑपरेटर है।
IT services 25 की सूची में टीसीएस और इन्फोसिस दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। तो ये ब्रांड फाइनेंस की कुछ फाइंडिंग्स है, ये हम याद रखेंगे। उसके बाद annual status of education report, ASER report जो आती है, इसको कौन बना, बनाता है, कौन जो है इसको डेवलप करता है, प्रथम फाउंडेशन करता है। Global economic situations and prospect report World Bank जारी करता है, आईएमएफ नहीं करता है, ध्यान रखिएगा। और और हम लोग कह सकते हैं इनइक्वालिटी से संबंधित रिपोर्ट कोई भी आएगी वो ऑक्सफैम ही जारी करता है, ध्यान रखिएगा। ग्लोबल इनइक्वालिटी रिपोर्ट हो, कोई भी इनइक्वालिटी रिपोर्ट हो, उसको ऑक्सफैम ही जारी करता है। हिडनबर्ग रिपोर्ट जो है हिडनबर्ग रिसर्च एलएलसी के द्वारा जारी की गई थी और ये काफ़ी चर्चा में है। इनके अनुसार जो फाइंडिंग्स हैं उसके बाद गौतम अडानी जो है सातवें नंबर पर आ गए थे रिचेस्ट पर्सन की लिस्ट में, और फिर जो है दसवें से भी बाहर हो गए थे कुछ दिन बाद। January मंथ 2023 के mcq सेक्शन पर हम आ चुके हैं। निम्नलिखित में से गलत कथन आपको फाइंड करना है। टोयोटा ने India first flex fuel strong hybrid electric vehicle को अक्टूबर 2022 में लॉन्च किया था, ये सही है। और अगर ये कार बन जाती है, टोयोटा ऐसी कार बना लेती है तो 100% इथेनॉल से उसको रन किया जा सकेगा। अभी हाल में 12 दिसंबर 2022 को मारुति सुजुकी ने भी एक ब्रेक ब्रेक थ्रू यहाँ पे हासिल किया है। India first mass segment flex fuel car prototype model को इन्होंने अभी दर्शाया है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं, गलत नहीं है। गरुड़ा एरोस्पेस कंपनी जो है ये पहली ड्रोन मैन्युफैक्चरर कंपनी बन गई है जिसको dual certification director general of civil aviation का मिल चुका है किसान ड्रोन के लिए। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है, तो हमारा उत्तर हो जाएगा डी, कोई भी गलत स्टेटमेंट नहीं है, option number D. AIIMS Nagpur और इंडियन या फिर national institute of one health का उद्घाटन नागपुर में कहाँ पर जो है मतलब किसने किया है? तो ये पीएम मोदी जी ने 11 दिसंबर 2022 को एम्स नागपुर और national institute of one health Nagpur का उद्घाटन किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। आगे हमारा सवाल है स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक के बारे में बताइए क्या सही है। 10 से 16 January को department for promotion of industries and internal trade के द्वारा मनाया गया। इसका उद्देश्य है स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र के हितधारकों को शामिल करना और भारत में उद्यमिता के नवाचार की भावना का प्रसार करना। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। सही कथन इसमें हो जाएगा C, both one and two correct, C C यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किसने इंडिया के आ, मतलब किस कंट्री ने इलेक्शन, किस कंट्री के चुनाव आयोग ने अभी एक प्रोटोटाइप डेवलप किया है रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का? आरवीएम अभी डेवलप किया है इंडिया ने, option number B A actually India ने अभी आरवीएम अपना डेवलप किया है। पूरे भारत में घरेलू प्रवासियों के लिए मतदान की सुविधा प्रदान करना आरवीएम का उद्देश्य है। अभी कोई यहाँ पे बातें नहीं है कि कब इसको किस चुनाव में लागू करेंगे, हालांकि अभी ये प्रोटोटाइप आया है। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव के बारे में आपको गलत कथन का चुनाव करना है। इसका वेन्यू था अहमदाबाद गुजरात। 8 से 14 January को ये पतंग महोत्सव मनाया गया। इसका पहला स्टेटमेंट सही है। इस महोत्सव का उद्घाटन गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने किया था, ये भी सही है। आगे है जी ट्वेंटी थीम एक धरती एक परिवार एक भविष्य पर आधारित ये पतंग महोत्सव था और अड़सठ देशों के 125 पतंगबाजों ने यहाँ पे भाग लिया था। आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, सारे कथन सही हैं इस अंतर्राष्ट्रीय काइट फेस्टिवल के बारे में। आंसर हो जाएगा डी।
अभी कई सारे प्रोडक्ट्स को जीआई टैग प्रदान किया गया है। इसमें जो गमोशा है, ये किस स्टेट का कल्चरल आइडेंटिटी का एक प्रोडक्ट है? ये है असम का product gamosa, option number C, Assam. हाल ही में आम आदमी पार्टी ने राष्ट्रीय पार्टी की अर्हताओं को पूरा किया है और एक तरीके से नवी नेशनल पार्टी बन गई भारत की। ये कथन सही है। अगला कथन है कि आम जनता के लिए खोला गया देश का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय मध्य प्रदेश के महू में स्थापित किया गया है। तो ये भी सही है। आंसर हो जाएगा C, both one and two correct. C वाला ऑप्शन यहाँ पे सही है। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में सियोम पुल का उद्घाटन किसने किया है? सियोम पुल का उद्घाटन हमारे defence मिनिस्टर ने किया है, option number A. China border के पास लॉजिस्टिक्स और कनेक्टिविटी को मजबूत करने का काम ये सियोम पुल करेगा। भारत के चुनाव आयोग ने किस राज्य के राज्य विधानसभा और संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन की प्रक्रिया शुरू की है? तो डेलिमिनेशन अभी हाल में शुरू हुआ है असम का, ऑप्शन नंबर सी। वर्तमान परिसीमन 1971 की जनगणना के आधार पर किया जा रहा है और अंतिम परिसीमन 1976 में हुआ था असम का और अब फाइनली ये 2023 में हो रहा है। देश का सबसे बड़ा pre engineered composite football stadium का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? ये किया गया है मेघालय में। हमने स्पोर्ट्स करंट अफेयर में आपको बताया, इसका आंसर है मेघालय। अगला प्रश्न है, इसमें करेक्ट वाला फाइंड करना है। अभी हाल में भारत सरकार द्वारा किया जाने वाला 10 वर्षीय जनगणना का कार्यक्रम अभी जो है स्टॉल कर दिया गया है। 30 सितंबर 2023 तक अभी ये कार्यक्रम नहीं शुरू होगा। तो अभी एग्जाम के लिए भी रिलीफ है कि भाई अगले साल वाले एस्पिरेंट्स को भी 2011 वाला सेंसस तैयार करना है। दो हज़ार बाईस तेईस वाला सेंसस आने से पहले तैयार हो लीजिए, ठीक है, मतलब सिलेक्ट हो जाइए, वरना फिर नया डेटा सब रिवाइज करना पड़ेगा। 9 January 2023 को ministry of skill development and entrepreneurship ने प्राइम मिनिस्टर अप्रेंटिसशिप फेयर का उद्घाटन किया था। ये दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर सही हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. देश के और विश्व के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम जिसका नाम है, ये किसने किया था इसका उद्घाटन? तो इसका उद्घाटन किया था वहाँ के सीएम ने, ओडिशा के सीएम नवीन पटनायक जी ने। राउरकेला में देश का और विश्व का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम यहाँ पे बनाया गया है। यहाँ पर हॉकी वर्ल्ड कप जो हुआ था 2023 का, उसके मैचेस भी खेले गए थे। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार निम्नलिखित में से किस वर्ष के बाद वर्ष 2022 भारत का सबसे गर्म वर्ष रहा है? वर्ष 1901 के बाद दूसरा सबसे गर्म वर्ष ये रहा है आपका इस सदी का 2022। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही हो जाएगा बी। आगे प्रश्न है कि सुशासन सप्ताह 2022 के संबंध में कौन सा कथन सही है? सुशासन, सुशासन सप्ताह जो है 19 से 25 दिसंबर को मनाया गया था, दूसरा सुशासन सप्ताह है और राष्ट्रव्यापी अभियान गांवों, प्रशासन गांवों की ओर 2022 की शुरुआत की गई थी। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर सही हो जाएगा इसमें C, both one and two correct, C.
सत्ताईस दिसंबर 2022 को राज्य के सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनने की अनिवार्यता को किस राज्य ने देश में लागू किया है और ऐसा करने वाला पहला राज्य बना है देश का? तो कर्नाटक ने अभी हाल में फिर से मास्क मैंडेट लागू कर दिया है। इन्होंने कहा है कि इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारियों और गंभीर श्वसन संक्रमण S R I S A R I के मामलों में कोविड की जांच अनिवार्य है और मास्क लगा करके लोगों को चलना पड़ेगा। तो आंसर हो जाएगा इसमें सी, कर्नाटका। January 2022 में निम्नलिखित में से कौन सा जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला बन गया है? देश का पहला कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है या कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है कोल्लम डिस्ट्रिक्ट केरल में। कौन सा कथन सही है? ग्लोबल ड्रोन एक्सपो का आयोजन अक्टूबर 2022 में चेन्नई में हुआ था, सही। देन इसके बाद आ, हाल के वर्षों में भारत को सर्वाधिक आईएएस अधिकारी देने का श्रेय राजस्थान को जाता है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा C, both one and two correct, C. Online gaming के लिए भारत का पहला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो है कहाँ पर स्टैब्लिश किया जाना है? ये स्टैब्लिश होगा शिलोंग में, मेघालय में। Option number A, Shillong Meghalaya. देश का पहला पूरी तरीके से डिजिटल बैंकिंग करने वाला राज्य कौन सा बन गया है? तो पूरी तरीके से डिजिटल बैंकिंग करने वाला राज्य बन गया है Kerala, option number A Kerala. सभी एलिजिबल खाता धारकों के पास जो है डिजिटल बैंकिंग की सुविधाएं उपलब्ध हैं केरल में। धनु यात्रा के बारे में क्या सही? धनु यात्रा हर साल होती है, ओडिशा में होती है। इसके पिछहत्तर वर्ष पूरे हुए थे, इस वजह से थोड़ा ज़रूरी है। और Guinness book of world record में इस फेस्टिवल का नाम ऐड किया गया है। हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पे सही है धनु यात्रा के बारे में। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो नए मेंबर्स ऐड हुए हैं उनके बारे में बताना है आपको कि कितने नए मेंबर्स ऐड हुए हैं January 2023 के लिए। तो जो मेंबर्स ऐड हुए हैं वो हैं आपके जापान, इक्वाडोर, माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड। तो इसका आंसर हो जाएगा फाइव, ऑप्शन नंबर बी। और इन मेंबर्स ने किसको रिप्लेस किया है? क्योंकि रोटेटरी मेंबरशिप होती है, कुछ मेंबर्स अपना स्थान छोड़ते हैं, दूसरे ग्रहण करते हैं। तो Bharat, Ireland, Kenya, Mexico, Norway का यहाँ पे मेंबरशिप समाप्त हो रही थी इसमें दिसंबर 2022 में, और उनकी जगह पर आ चुके हैं जापान, इक्वाडोर, माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड। राष्ट्रीय हस्तशिल्प मेला के बारे में कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो पहला कथन कह रहा है कि इस कार्यक्रम का आयोजन शिल्परामम हैदराबाद में हुआ था, सही। और फिर इसको मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने ऑर्गेनाइज किया था, जाहिर सी बात है हस्तशिल्प है तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल इसको करेगी। देश भर में हैंडलूम आर्टिसन और जूट सेक्टर को प्रमोट करना इसका उद्देश्य था। हमारा आंसर क्या सही हो जाएगा इसमें D, all of the above correct, D. निम्नलिखित में से किस राज्य ने टारगेट रखा है कि वर्ष 2023 के अंत तक पहला झुग्गी झोपड़ी मुक्त राज्य बन जाएगा? तो 2023 के एंड तक टारगेट रखा है कि ओडिशा जो है अपने जागा मिशन के तहत देश का पहला ऐसा राज्य बन जाएगा जहां पर स्लम्स नहीं होंगे, स्लम फ्री सिटी बन जाएगा अपने जागा मिशन के तहत। ये यहाँ पे जानकारी दी गई। जागा मिशन को एक अवार्ड भी दिया गया, अवार्ड्स एंड ऑनर्स में हमने आपको बताया, यूएन हैबिटेट का अवार्ड इस मिशन को दिया गया है, जागा मिशन को।
January 2023 में 115 वर्ष की अमेरिकी मूल की मारिया अब्रोनियास मोरेरा को दुनिया के सबसे उम्रदराज व्यक्ति के तौर पर इनका नाम Guinness book of world record में दर्ज किया गया था। महाराष्ट्र के पुणे में मेट्रो रेल का पहला civil court interchange metro station Bharat का सबसे गहराई पर स्थित मेट्रो स्टेशन ये बन जाएगा, ये कहा गया था। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो देश का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन कहाँ पर बन रहा है? पुणे में। हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. पंद्रह January 2023 को केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने पूरे देश को किस वर्ष तक डॉपलर वेदर रडार नेटवर्क से कवर करने की योजना बनाई है? इसमें कहा गया है कि 2025 तक पूरे देश को डॉपलर वेदर रडार से कवर किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी। भारतीय नृत्य महोत्सव के बारे में क्या सही है कि भारतीय नृत्य महोत्सव का आयोजन तमिलनाडु के ममल्लापुरम में हुआ था। तमिलनाडु राज्य के पर्यटन विभाग ने इसका जो है आयोजन किया। सी सही है, both one and two correct. तीन January 2022 को भारी उद्योग मंत्रालय की फेम इंडिया चरण दो योजना के तहत समर्थन के साथ हाल ही में 50 इलेक्ट्रिक बसें कहाँ पे चलाई गई थी, ये बताना है। 50 इलेक्ट्रिक बसें चलाई गई थी आपकी दिल्ली में, ऑप्शन नंबर ए। फेम का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। फेम का फुल फॉर्म है faster adoption and manufacturing of electric vehicles. Faster adoption manufacturing of electric vehicles. सबसे पहले फेम का प्रथम चरण जारी किया गया था आपका 2015 में, आपको पता होना चाहिए 2015। और इसका सेकंड फ़ेज़ आया था फेम टू 2019 के बजट में, 2019 के बजट में, तो ये आपको याद रखना चाहिए। उसके बाद 10 January 2023 को Jai Hind the new light and sound show का उद्घाटन किसने और कहाँ पे किया था? इसका इनॉग्रेशन अमित शाह जी ने किया था न्यू दिल्ली में। जय हिंद जो है लाइट एंड साउंड शो, इसका उद्घाटन हुआ था न्यू दिल्ली में अमित शाह जी के द्वारा। आगे बढ़ते हैं। आगे है फरवरी 2023 में सरस मेला कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो सरस मेला यहाँ पर लगा था न्यू दिल्ली में। हालांकि जब उत्तर प्रदेश में कभी सरस मेला लगे तो आपको यूपीपीसीएस कैंडिडेट्स को ध्यान देना चाहिए। ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स के संबंध में क्या सही है? ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स इंडिया ने लॉन्च किया था अकाउंटेबिलिटी यहाँ पे इंश्योर करने के लिए जो पीस कीपर्स के खिलाफ जो क्राइम्स होते हैं उनके खिलाफ, तो ये सही स्टेटमेंट है। शांति सैनिकों के खिलाफ अपराधों हेतु जवाबदेही तय करता है, तो ये भी सही आंसर हो जाएगा C, both one and two correct. Most important चीज़ ये कि ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स जो स्कीम या फिर कह सकते हैं इनिशिएटिव है, किसका है? इंडिया का इनिशिएटिव है यूएन में। अंतर्राष्ट्रीय वन मेला इंटरनेशनल फॉरेस्ट फेयर 2022 के बारे में बताना है क्या सही है। इसका आयोजन हुआ था भोपाल मध्य प्रदेश में। आयोजन कहाँ पे हुआ? भोपाल मध्य प्रदेश में। और इसकी स्कीम थी self reliance from minor forest produce. दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा C, both one and two correct, C. 19 January 2023 को मुंबई वन मोबाइल ऐप और नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड का शुभारंभ किसने किया है? तो मुंबई के लिए नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड का शुभारंभ किया था मोदी जी ने। एक ही कार्ड से जो है बस यात्रा, मेट्रो यात्रा जो है आप, आप कर सकते हैं मुंबई वन मोबिलिटी कार्ड से। तो national common mobility card scheme के तहत पहला कार्ड कहाँ पर जारी किया गया है? मुंबई में। ठीक, आगे के निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का कौन सा जिला स्टार्टअप द्वारा प्रस्तावित नवाचार 5G उपयोग मामलों की जमीनी स्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला बना है। First district in India to deploy deploy innovative 5G use cases proposed by startups on the ground. तो ये बना है Vidisha district Madhya Pradesh, Vidisha district MP. अगला है कि कर्नाटक के मंड्या में 260 करोड़ के लागत वाली मेगा डेयरी का उद्घाटन किसने किया? तो मेगा डेयरी का उत्पादन किया था अपनी कर्नाटक यात्रा के दौरान श्री अमित शाह ने, ऑप्शन नंबर बी। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो के बारे में क्या सही है? India first under metro under water metro tunnel बन रही है हुगली रिवर पर वेस्ट बंगाल में, और इसको दिसंबर 2023 तक कंप्लीट होने की उम्मीद जताई जा रही है। पहला स्टेटमेंट सही है। सेकंड है कि कोलकाता के ईस्ट वेस्ट मेट्रो कॉरिडोर के भाग के रूप में इसको डेवलप कर रहे हैं, सही है। अंडर वाटर मेट्रो का निर्माण में लगभग 120 करोड़ रुपए का व्यय किया जा रहा है और कोलकाता से हावड़ा सिटी को ये ऐड करेगा, मतलब ये जोड़ेगा, कनेक्ट करेगा। तो आंसर सही हो जाएगा इसमें D, both one and two correct. तो India first under water metro पूछा जाए तो उसका आंसर तो कोलकाता हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछे कि India first metro ferry service, India first metro नौका सर्विसेज कहाँ पे शुरू की गई है, मेट्रो फेरी, तो इसका आंसर आपको केरल लगाना है, केरला, ध्यान रखिएगा। एक January 2023 से क्रोएशिया यूरोपीय मुद्रा यूरो को अपनाकर यूरोजोन के देशों में शामिल हो गया है। साथ ही यूरोप के सीमा मुक्त शेंगन क्षेत्र जो है उसका भी भाग बन गया है। तो शेंगन रीजन जो है इसका नया नवीनतम देश कौन सा बना है? क्रोएशिया। ये याद करना है वर्ल्ड ज्योग्राफी में, अगर आपने इसको नहीं पढ़ा है तो ऐड कर लीजिए, क्रोएशिया अब शेंगन क्षेत्र में शामिल हो चुका है। और हाल ही में इंडियन बैंक को श्रीलंका के तीन बैंकों के विशेष रुपी वॉस्ट्रो अकाउंट्स खोलने के लिए आरबीआई की मंजूरी मिल गई है। तो लगातार श्रीलंका के रीस्ट्रक्चरिंग में सपोर्ट कर रहा है इंडिया, तो उसी के क्रम में इनिशिएटिव है। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, both one and two correct. Schengen area ये है, यहाँ पर जितनी भी कंट्रीज यहाँ पर आपको इस रंग से देखने को मिल रही है हल्के पर्पल से, तो ये सारी शेंगन कंट्रीज हैं और यूरोपियन यूनियन में शामिल कंट्रीज हैं, ठीक है। ये जो हरे वाले कंट्रीज आपको देखने को मिल रहे हैं, जैसे आइसलैंड है, रोमानिया है, बुल्गारिया है, ये आपके यूरोपियन यूनियन में तो आते हैं लेकिन ये शेंगन रीजन में नहीं आते हैं। तो शेंगन में कौन नहीं आते हैं यही आपसे पूछ सकते हैं, रोमानिया, बुल्गारिया, आइसलैंड, ये शेंगन क्षेत्र के भाग नहीं है। रिसेंट जो अभी शेंगन क्षेत्र का भाग बना है वो ये है क्रोएशिया, जिनके बीच का एग्रीमेंट है 1990 में अस्तित्व में आया था, ठीक है। और इसमें ये सारे कंट्रीज एक दूसरे कंट्रीज में पासपोर्ट फ्री और ट्रैवल कर सकते हैं। अगला प्रश्न ये है कि जो क्षेत्रीय विमान कंपनी है फ्लाईबिग, इसने किन दो शहरों के बीच अपनी नई सेवा शुरू की है? तो फ्लाईबिग ने अपनी सर्विसेज शुरू की है ईटानगर से गुवाहाटी के बीच, ईटानगर से गुवाहाटी। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी, ईटानगर से गुवाहाटी। आयरलैंड के डाटा संरक्षण आयोग द्वारा 4 January 2023 को मेटा नामक कंपनी पर उनतालीस करोड़ यूरो, लगभग 3,413 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया नॉन कंप्लायंस पर। 22 दिसंबर 2022 को पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा lion at the rate forty seven शीर्षक से प्रोजेक्ट लॉयन दस्तावेज लॉन्च किया गया। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? सही दोनों स्टेटमेंट है तो one and two both correct.
निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने पशु अधिनियम 2009 में संक्रामक और संक्रामक और गैर संक्रामक रोगों की रोकथाम और नियंत्रण के उद्देश्य से दिल्ली को किस प्रदेश को एक मुख्य मुक्त प्रदेश घोषित किया है? तो दिल्ली को नहीं किया, एक्चुअली जम्मू कश्मीर को एक फ्री एरिया घोषित कर दिया है, ऑप्शन नंबर सी। इसका आशय है कि सारे एनिमल्स यहाँ पर डिसीज फ्री हैं और उनके आवागमन पर रोक ना लगाई जाए। बेसिकली ये लंपी स्किन डिसीज़ के बारे में है। लंपी स्किन डिसीज़ के कोई भी मरीज जो है नहीं मिले हैं, कोई भी कैटल्स जो है इनको हाल फिलहाल जम्मू कश्मीर में लंपी स्किन डिसीज़ नहीं है, इस वजह से उसको फ्री एरिया घोषित कर दिया गया है। उसके बाद प्रशासन के डिजिटल तरीके को पूरी तरीके से अपनाने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? ये न्यूज़ आई थी कि Jammu Kashmir has become the first union territory of India to fully adopt the digital mode of administration, option number C. दिसंबर 2022 में गोवा में देश के सबसे, देश के दूसरे सबसे लंबे केबल वाले आठ लेन जुआरी ब्रिज का उद्घाटन किसने किया है? तो आठ लेन वाले ब्रिज का उद्घाटन नितिन गडकरी जी ने किया था, option number D. Longest cable bridge कहाँ बना है? नर्मदा रिवर के ऊपर बना है। मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया था भरूच गुजरात में 2017 में, लेकिन इस second longest cable stayed bridge होगा जुआरी रिवर पर। January 2023 में अमेरिकन इंडिया फाउंडेशन ने भारत के पहले S E T M innovation and learning centre का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो इस लर्निंग सेंटर का उद्घाटन किया गया है चेन्नई में, ऑप्शन नंबर सी चेन्नई। जल शक्ति मंत्रालय के स्वामित्व वाली वापकोस लिमिटेड को एशियन डेवलपमेंट बैंक द्वारा शीर्ष परामर्श फर्म के रूप में घोषित किया गया है। गाजियाबाद पंडित दीनदयाल उपाध्याय खंड भारतीय railway का सबसे लंबा पूर्ण स्वचालित ब्लॉक सिग्नलिंग खंड बन गया है। तो ये railway के, railway का एक महत्वपूर्ण अपडेट है। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct, both one and two correct, C. January 2023 में विशिष्ट भूमि पार्सल पहचान संख्या का शुभारंभ लद्दाख में किसने किया है? तो वहाँ के उपराज्यपाल जी ने किया है, आर के माथुर ने। आंसर सही हो जाएगा डी, आर के माथुर। हाल ही में गृह मंत्रालय ने गैरकानूनी गतिविधियों के रोकथाम अधिनियम यूएपीए के अंतर्गत द रेजिस्टेंस फ्रंट को एक आतंकवादी संगठन घोषित किया है। तो ये सही है, द रेजिस्टेंस फ्रंट को आतंकवादी संगठन घोषित किया है। और बांग्लादेश में पहली मेट्रो रेल का उद्घाटन अभी हाल में हुआ है दिसंबर में, अभी तक कोई मेट्रो रेल यहाँ पे नहीं होती थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, both one and two correct. January 2023 में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एक पोलो खिलाड़ी की 120 फीट ऊंची प्रतिमा का जो है उद्घाटन कहाँ पे किया है? तो ये उद्घाटन किया गया था मणिपुर में, option number B. Soul of steel challenge के बारे में कौन सा कथन सही है? 14 January 2023 को उत्तराखंड में सोल ऑफ स्टील चैलेंज का लॉन्च किया गया। इसका उद्देश्य ऊंचाई पर सहन शक्ति का परीक्षण करना है और इसका नेतृत्व क्लॉ ग्लोबल नामक एक उद्यम द्वारा किया जा रहा है। सारे कथन यहाँ पे सही हैं इस एडवेंचर चैलेंज के बारे में, ऑप्शन नंबर डी। इस अभियान को लॉन्च किया जाएगा नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान में।
January 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन कहाँ पे किया है? इसका उद्घाटन किया है कोलकाता, वेस्ट बंगाल में। Option number C, Kolkata, West Bengal. January 2023 में एक इटालियन पर्सन मिशेल सेंटेलिया ने इक्यासी पुस्तकों की प्रतियों को उल्टा टाइप करके एक विश्व रिकॉर्ड बनाया है, जिसको मिरर राइटिंग कहते हैं। मिरर राइटिंग यानी उल्टा लिखा जाता है और वो शीशे में सीधा दिखता है। उसके बाद भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पटना सर्कल ने नालंदा ज़िले में वैश्विक विरासत स्थल नालंदा महाविहार के परिसर में सराय टीला के पास एक भूनिर्माण गतिविधियों के दौरान दो बारह सौ साल पुराने लघु स्तूपों की खोज की है। तो ये इंपॉर्टेंट है, आंसर सही हो जाएगा इसमें। कोई नहीं, उपरोक्त में से गलत है, सारे कथन यहाँ पे सही हैं, दोनों कथन सही हैं। केंद्रीय मंत्री श्री अमित शाह ने केंद्रीय जासूसी प्रशिक्षण संस्थान की आधारशिला कहाँ पर रखी है? तो इसका आंसर हो जाएगा Karnataka, option number A, Karnataka A. अगला प्रश्न, नीति आयोग के आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम के बारे में क्या सही है? जैसे एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट कार्यक्रम आता है, वैसे एक एस्पिरेशनल ब्लॉक ब्लॉक कार्यक्रम भी शुरू किया गया है। प्रधानमंत्री जी ने सात January 2023 को एस्पिरेशनल ब्लॉक कार्यक्रम शुरू किया है। इसमें जो पिछड़े ब्लॉक हैं उनके वेरियस डेवलपमेंट पैरामीटर्स को आंक करके उनकी रैंकिंग बनाई जाएगी, जैसे कि एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में होता है। आंसर सही हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. Answer निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। ओडिशा राज्य एड्स नियंत्रण सोसाइटी ने नैको यानी राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन के नेतृत्व में खेल और युवा सेवा विभाग और हॉकी इंडिया के समन्वय से एचआईवी एड्स पर एक जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया और इस कार्यक्रम में भुवनेश्वर ओडिशा के कलिंगा स्टेडियम की ईस्ट गैलरी में सबसे बड़ी मानव लाल रिबन श्रृंखला को यहाँ पे बनाया था। तो इसका आंसर हो जाएगा C, both one and two correct. कभी कभी साइंस सेक्शन में स्टैटिक में पूछ लेते हैं कि एड्स पर नियंत्रण करने वाले संगठन का नाम क्या है भारत में, तो उसका आंसर हो जाता है राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन नैको। जनरली शॉर्ट फॉर्म ही आपको ऑप्शन में दिया रहता है, तो नाको जो है एड्स नियंत्रण संबंधित है भारत में। January 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा देश हाइड्रोजन संचालित शहरी ट्रेनों को लॉन्च करने वाला एशिया का पहला, दुनिया का दूसरा देश बना है? तो ये कौन हो सकता है, ज़ाहिर सी बात है इन सब में चाइना आगे रहता है, तो आंसर हो जाएगा इसमें बी। तो एशिया का पहला क्षेत्र बन गया है, पहला देश बन गया है जिसने हाइड्रोजन चालित ट्रेनों को शुरू किया है। हाइड्रोजन रन ट्रेन्स को शुरू करने वाला पहला देश कौन सा था? जर्मनी था, हमने आपको बताया था सितंबर करंट में। भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर 27 दिसंबर 2022 को बहु खेल आयोजनों के एक भाग के रूप में ई स्पोर्ट्स को मान्यता दे दी है। तो ई स्पोर्ट्स भी अब खेल की कैटेगरी में माने जाएँगे भारत में, ठीक। उसके बाद फेक न्यूज़ से निपटने के लिए कोई भी अभी तक समर्पित तंत्र भारत में उपलब्ध नहीं है। ये स्टेटमेंट गलत नहीं, सही है।
आंसर सही हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. आप सोच रहे होंगे आईपीसी में प्रावधान है, दंगा भड़काने वालों के खिलाफ कार्रवाई होती है, लेकिन आईपीसी में फेक न्यूज़ शब्द को डिफाइन नहीं किया गया है। अफवाह वगैरह शब्द हैं, लेकिन फेक न्यूज़ शब्द नहीं है। ऐसे ही एपिडेमिक डिसीजेस एक्ट 1897 है, उसमें भी कोई ऐसा फेक न्यूज़ को कर्ब करने वाला तंत्र नहीं है। आईटी एक्ट 2008 में भी इलेक्ट्रॉनिक सूचनाओं पर प्रतिबंध लगाया गया है, जो भड़काऊ प्रकृति की है, लेकिन उसमें भी फेक न्यूज़ शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। राजस्थान के जयपुर में एक कॉन्स्टिट्यूशन पार्क का उद्घाटन किसने किया है? तो कॉन्स्टिट्यूशन पार्क का उद्घाटन जयपुर में किया है हमारे प्रेसिडेंट जी ने, द्रौपदी मुर्मू ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक के बारे में कौन सा कथन सही है? एनसीईआरटी ने भारत का पहला राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक परख जारी किया है। इसका नाम ध्यान रखिएगा, परख है। परख रेगुलेटर का एम है कि असेसमेंट गाइडलाइंस यहाँ पर तैयार करना सभी बोर्ड के लिए, जिससे कि जो students different different state boards में एनरोल्ड हैं, उनमें जो अंक किसी बोर्ड के कम आते हैं, किसी के ज़्यादा आते हैं, उनकी डिस्पैरिटीज को दूर किया जा सके। तो आंसर सही हो जाएगा इसमें C, both one and two correct, C. निम्नलिखित में से किन दो शहरों के बीच देश का पहला इलेक्ट्रिक हाईवे सृजित किया जाएगा? इलेक्ट्रिक हाईवे कोई अजब अलग अजीब सा हाईवे नहीं होगा। इसमें क्या होगा कि एक नॉर्मल हाईवे होगा, उसमें सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ही रन करेंगे, इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन होंगे, पेट्रोल पंप नहीं होंगे। इलेक्ट्रिक हाईवे बनाया जा रहा है दिल्ली से जयपुर के बीच, ऑप्शन नंबर ए। और इसमें जो है ऊपर तारें भी लगाई जाएंगी, जिससे कुछ वाहन जो है ऊपर के तार से चल सकें, बाकी कुछ छोटे वाहन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चलें और वहाँ पर समय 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 पर मतलब हर छोटे छोटे डिस्टेंस पर चार्जिंग स्टेशन उपलब्ध हो। तो अपनी तरीके का पहला हाईवे डेवलप किया जाएगा दिल्ली से जयपुर के बीच, ऑप्शन नंबर ए। देश का पहला ई हाईवे या फिर इलेक्ट्रिक हाईवे। उसके बाद January 2023 में केंद्र सरकार ने कोविन प्लेटफॉर्म की सफलता के बाद गर्भवती महिलाओं के पंजीकरण के उद्देश्य से यूविन पोर्टल भी शुरू किया है। ठीक है, यूविन पोर्टल किससे संबंधित है? गर्भवती महिलाओं के वैक्सीनेशन से, ध्यान रखिएगा। उसके बाद भारत का पहला और विश्व का तीसरा वानिकी वन विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित किया जाएगा, सही है। आंसर सही हो जाएगा C, both one and two correct, C. किस वर्ष के अंत तक देश का पहला coal gasification based Talcher fertiliser plant जो है ऑपरेट करना भारत में शुरू कर देगा? तो साल 2024 के अंत तक योजना बनाई गई कि तलचर प्लांट शुरू हो जाएगा और ये भारत का पहला और सबसे बड़ा कोल गैसिफिकेशन प्लांट होगा। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन व्यापार मेला फितूर, इसका आयोजन मैड्रिड स्पेन में किया गया है। इसके बारे में पहला कथन तो सही है कि वेन्यू मैड्रिड स्पेन है। दूसरा कथन है कि राजस्थान पर्यटन विभाग के प्रतिनिधिमंडल ने 18 January 2023 को इसमें भाग लिया था, ये भी सही है। आंसर सही हो जाएगा यहाँ पे C, both one and two correct, C. Bharatiya Janata Party ने भारत के पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती के अवसर पर एक तारे को अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रख दिया है। ठीक, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज बन गया है, जो कार्बन एमिशन को कम करने या ऑफसेट करने के लिए मार्केट बेस्ड व्यापार योग्य उपकरण प्रदान करेगा। तो आंसर सही हो जाएगा इसमें C, both one and two correct, C.
आगे है, एक जनवरी 2023 को निम्नलिखित में से कौन सा देश पासपोर्ट मुक्त शेंगन रीजन में शामिल हुआ है? ये हुआ है क्रोएशिया, ठीक है, Croatia, option number B. Electric highway Bharat में शुरू होगा दिल्ली से जयपुर के बीच, लेकिन भारत पहला ऐसा कंट्री नहीं जो इलेक्ट्रिक हाईवे शुरू कर रहा है। पहला कंट्री जिसने इलेक्ट्रिक हाईवे को इंट्रोड्यूस किया था ये था स्वीडन, सही उत्तर है। आगे है कि केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन का निर्वाचन क्षेत्र यानी उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी धर्मदम भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बन गया है, यानी कि भारत का पहला फुल फ्लेज्ड लाइब्रेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी बन गया है 2023 जनवरी में। आंसर सही हो जाएगा C, both one and two correct, C. निम्नलिखित में से किस राज्य में जनवरी 2023 में एक रसद जलमार्ग और संचार स्कूल का उद्घाटन किया जाना है? तो रसद लॉजिस्टिक्स, वाटरवेज और कम्युनिकेशन स्कूल स्टैब्लिश किया जाएगा त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी अगरतला में। बिहार में जो कास्ट सेंसस हो रहा है उसके बारे में है ये। कास्ट सेंसस बिहार का है, बिहार के लिए जरूरी है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कुछ चीज़ें इसके बारे में ओवरऑल भी। जैसे बिहार कास्ट सेंसस कंडक्ट कराने जा रहा है, ये कहाँ से शुरू हुआ था? ये वैशाली जिले के गोरौल नामक जगह पर हरेसर गांव से कास्ट सेंसस बिहार का शुरू शुरू हुआ था। जनगणना का पहला चरण सात से इक्कीस जनवरी तक चलेगा बिहार में, और इसमें थर्ड स्टेटमेंट हमारा कह रहा है कि इसमें साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए खर्च होंगे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बिहार सरकार दे रही है, जबकि ये गलत है। टोटली जो है बिहार के कॉन्टीजेंसी फंड से 500 करोड़ रुपए यहाँ पे निकाले गए हैं इस कास्ट बेस्ड सेंसस के लिए। तो सही यहाँ पर आंसर हो जाएगा करेक्ट यहाँ पर one and two only, option number C, third statement incorrect है। किस देश ने मधुमक्खियों के लिए दुनिया का पहला वैक्सीन यहाँ पे शुरू किया है? मधुमक्खियों को वैक्सीन लगेगा। फुल ब्रूड डिसीज यहाँ पे होती है काफ़ी ज़्यादा मधुमक्खियों में, उसको खत्म करने के लिए अमेरिका ने टीका लॉन्च किया मधुमक्खियों के लिए, option number C America. Himachal Pradesh ने वर्ष 2025 तक भारत का पहला हरित ऊर्जा राज्य बनने का लक्ष्य रखा है। Green energy state Himachal Pradesh ने कहा है कि वो बन जाएगा 2025 तक हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर मतलब पहला स्टेटमेंट सही। फिर food safety and standards authority of India ने नए स्टैंडर्ड्स यहाँ पर बासमती राइस के लिए पहली बार सेटअप किए हैं और एक अगस्त 2023 से लागू होंगे। इंडिया ने कंसेशनल लाइन ऑफ क्रेडिट यहाँ पे प्रदान किए हैं 40 मिलियन डॉलर के लिए स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर जो मालदीव में है उसको डेवलप करने के लिए। तो हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पे सही हैं, डी। 15 जनवरी 2023 को आदि योगी शिव की 112 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया गया है? ये किया गया है कर्नाटक में, कर्नाटक के सीएम के द्वारा। ये कहाँ पे किया गया है? ईशा योग सेंटर जो आपका चिकबल्लापुर में है कर्नाटक में, वहाँ पर आदि योगी शिव की 112 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है। जनवरी 2023 में भारत ने किस पड़ोसी देश के साथ परमाणु संपत्ति और जेल के कैदियों की सूची का आदान प्रदान किया है? भारत ने ये एक्सचेंज किया है पाकिस्तान के साथ, ऑप्शन नंबर डी।
संघाई सहयोग संगठन का जो फ़िल्म महोत्सव होना है उसके बारे में क्या सही है? ये 27 से 31 जनवरी तक मुंबई में आयोजित किया गया था और चूँकि इस समय एससीओ की प्रेसिडेंसी 2023 के लिए इंडिया के पास है, इस वजह से ऑब्वियस सी बात है इंडिया ने इसको होस्ट किया मुंबई में, सही। और ये भारत के ministry of information broadcasting national film development corporation के थ्रू इसको होस्ट किया। आंसर सही हो जाएगा इसमें डी, उपर्युक्त सभी कथन सही है। और एससीओ की कल्चरल राजधानी 2023 के लिए कौन सी है? भारत की सिटी वाराणसी है, ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय logistics portal maritime, national maritime logistics portal जो है ये किसने जारी किया है ये बताना है। इसको जारी किया है सर्बानंद सोनोवाल ने, ऑप्शन नंबर बी। बी। आगे है कि 27 जनवरी 2023 को नई दिल्ली के लाल किला मैदान में भारत पर्व का उद्घाटन किसने किया? भारत पर्व का उद्घाटन किया था हमारे संस्कृति मंत्री ने, किशन रेड्डी ने, ऑप्शन नंबर बी। आगे प्रश्न है कि 28 जनवरी 2023 को उत्तरी कर्नाटक के धारवाड़ में कृषि विज्ञान विश्वविद्यालय परिसर में राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय की आधारशिला किसने रखी? तो ज़ाहिर सी बात है जहाँ पर फोरेंसिक्स की बात होगी ये सब जो है गृह मंत्रालय से एसोसिएटेड है, हमारे गृह मंत्री करेंगे इसका उद्घाटन, option number D Amit Shah, option number D. Bharat की drone startup company Garud aerospace ने डब्ल्यूईएफ के इंडियन सस्टेनेबिलिटी लाउंज में भारत के पहले कार्बन न्यूट्रल ड्रोन का अनावरण किया, ये सही है। उसके बाद है कि हरित ऊर्जा, ड्रोन प्रौद्योगिकी, कोल गैसिफिकेशन, गेमिंग, खाद्य प्रसंस्करण, एआई वगैरह भारत के नए उभरते हुए सनराइज क्षेत्र हैं। तुम्हारा उत्तर सही हो जाएगा सी, बहुत one and to correct. Bharat के नए सनराइज इंडस्ट्री ये हैं green energy, coal gasification, drone technology, online gaming, food processing, cloud computing. अब आईटी वगैरह और जो है रिन्यूएबल एनर्जी, सोलर एनर्जी, ये सब थोड़े पुराने हो रहे हैं, तो ये नए हमारे उभरते हुए सनराइज इंडस्ट्रीज हैं, आपको पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्यपाल ने जनवरी 2023 में सार्वजनिक सेवाओं और पदों पर राज्य की अधिवासित महिला नागरिकों के लिए 30% क्षैतिज आरक्षण के विधेयक को मंजूरी दी? ये दी है उत्तराखंड के राज्यपाल ने, ऑप्शन नंबर सी। उत्तराखंड के राज्यपाल इस समय है लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के पब्लिक स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली नवीनतम भाषा होगी? तो ज़ाहिर सी बात है कोई इंडियन लैंग्वेज होगी, लेकिन ये हिंदी नहीं है, ना गुजराती है, ये है पंजाबी। पंजाबी भाषा पढ़ाई जाएगी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के स्कूल्स में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2022 में यूनेस्को द्वारा भारत के तीन नए सांस्कृतिक स्थलों को वैश्विक धरोहर सूची, वैश्विक धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। ध्यान रखिएगा, स्थायी सूची में नहीं शामिल किया गया है, अस्थायी सूची यानी टेंटेटिव लिस्ट में शामिल किया गया है कि इनमें से कुछ आगे हो सकता है फाइनली फिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज की सूची में शामिल हो सकते हैं। Historical sun temple of Modhera इसको शामिल किया गया है, वडनगर सिटी ऑफ गुजरात इसको भी, और rock sculpture of Unakoti in Tripura, इन सभी को शामिल किया गया है। आंसर हो जाएगा डी, इन सभी स्कल्पचर्स को टेंटेटिव लिस्ट में शामिल किया गया है।
कनाडा ने घोषणा की है कि विश्व के पहले फोटोनिक आधारित क्वांटम कंप्यूटर का व्यावसायिकीकरण ये करेंगे, सही है। इसके बाद है कि January 2023 में दिल्ली नगर निगम ने ई बाइक्स पर दिल्ली के ऐतिहासिक धरोहरों और पर्यटन स्थलों को भ्रमण करने के लिए हेरिटेज ई टूर सर्विसेज शुरू की। मैंने कि दिल्ली के हिस्टोरिकल प्लेसेस को लोग ई बाइक पर बैठ करके घूम सकते थे। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर सही हो जाएगा C, both one and two correct. ये सेकंड वाला इतना जरूरी नहीं है, तो पेड ग्रुप मेंबर है, कुछ नई स्टेटमेंट इसकी जगह ऐड करके आपको दी जाएगी। 20 दिसंबर 2022 को बैंक ऑफ इंग्लैंड ने ब्रिटेन के महाराजा चार्ल्स तृतीय की तस्वीर वाले बैंक के नोटों के पहले सेट के डिजाइन का अनावरण किया। इसमें चार्ल्स थ्री को दिखाया जा रहा है, किंग चार्ल्स थ्री को। देश के सब, देश का सबसे बड़ा सिटी फॉरेस्ट जो है वृंदावन के ग्राम सुनरख के पास सौभरी नगर वन के नाम से बनाया जा रहा है। ये देश का सबसे बड़ा सिटी फॉरेस्ट होगा, 130 एकड़ भूमि पर ये बनाया जा रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा, इंडिया लार्जेस्ट सिटी फॉरेस्ट जो है ये कहाँ पे बन रहा है? वृंदावन, उत्तर प्रदेश में। आंसर सही हो जाएगा C, both one and two correct, C. दिसंबर 2022 में जी सेवन वैश्विक संगठन ने वैश्विक तापन के खिलाफ लड़ाई में सहयोग करने वाले देशों के लिए एक ओपन इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब का सृजन किया है। ओपन इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब जो है किसका इनिशिएटिव है? ऐसे आपसे ऑप्शन पूछ सकते हैं, जी सेवन हो गया, क्वाड हो गया, आई टू you to हो गया, या फिर जी ट्वेंटी है। तो आपको चूज करना है। ये ओपन इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब शुरू किया है जी सेवन ने। January 2023 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिनेम किया है मुगल गार्डन को अमृत उद्यान के रूप में। ये आप अन्य न्यूज़ में से देखा होगा। दोनों कथन यहाँ पे सही है, आंसर सही हो जाएगा C, both one and two correct.